ओके नमस्ते, आदाब, सी मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA. स्वागत है आपका इस नए सेशन में guys, and we are going to start with a new chapter today जिसका नाम है Modern Business Environment. And photo देख रहे हो आप इस इस महान आदमी की जिसने बिजनेस के तरीकों को ही बदल दिया है। तो हमने सोचा यार इसका कोट तो बनता है, क्या बोलते हो कि नहीं? The founder and owner of PayPal, SpaceX and कितनी सारी चीजें हैं यार, Tesla, so on and so forth. So business environment को मॉडर्न बनाने में इस व्यक्ति का बड़ा ही हाथ है। सो हमने सोचा कि चलो इस पॉजिटिव नोट के साथ स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। So how the things have changed in the recent business environment, and एक चीज के ऊपर सबसे ज्यादा फोकस है आज की तारीख में, and that is, do you know what? Yes, पूरे इस चैप्टर में सबसे ज्यादा अपने को टू स्टार्ट विद फोकस रहने वाला है एक चीज के ऊपर, and that is quality, quality, quality. जी हाँ, ये quality, quality, quality in all aspects. We have to ensure that quality is at the top level. Quality is at the top level. So अगर इतना अच्छा अपने को क्वालिटी मिल रहा है, अगर अपने को इतना अच्छा क्वालिटी मिल रहा है, then in that case वो कैसे हुआ, कहां से ये इस, इस क्वालिटी का ओरिजिन है, वो समझना तो बहुत जरूरी है। So that is where we will start with this chapter called as Modern Business Environment. तो चलो यार स्टार्ट करते हैं सेशन को विद अ स्टोरी। मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि देखो, कोई भी चीज यहां पे अगर आप लोग पढ़ने वाले हो ना, तो उसके पीछे there is a story. Automatically तो Modern Business Environment ऐसा ऊपर से नहीं गिरा होगा, राइट? जितने भी चैप्टर्स है अपने इस सब्जेक्ट में, SCPM, इस सारे सब्जेक्ट के अंदर जो भी चीज आप लोग पढ़ने वाले हो ना, is practically connected किसी ना किसी बिजनेस से, किसी ना किसी इंसान से, किसी ना किसी कम्युनिटी से। एंड वो सारी चीजें आप लोग के साथ मैं डिस्कस करूंगा। एंड then फिर जब मैं कनेक्ट करूंगा ना कॉन्सेप्ट को, ट्रस्ट मी, एक अलग ही लेवल का आप लोगों को कॉन्फिडेंस आएगा ये पर्टिकुलर सब्जेक्ट पढ़ने में। And that is what my whole intention is. यार मजा आना चाहिए, ये सब्जेक्ट पढ़ने में मजा आना चाहिए, because otherwise अपने को एक फीलिंग आएगा ना, ठीक है ना, ये तो टाइम पास ही है, MCQ ही है, 50 मार्क लाने का MCQ में यार आराम से हो जाएगा। नहीं, इतना इजी नहीं है और इतना आराम से ये चीज, मतलब आराम से हो जाएगा, कोई डाउट नहीं है, बट ऐसा हल्के में नहीं लेना है अपने को। And we have to make it interesting, and that is where, that is where I will have story for every concept that we are going to study. अब इस चैप्टर में जब अपन लोग ये चैप्टर पढ़ रहे हैं तो किस चीज का अपने को ध्यान रखना है। तो बेसिकली चलो आपको मैं एक बार बता देता हूं कि इस चैप्टर में अपने को क्या पढ़ना है। चैप्टर का नाम क्या है, मेरे साथ सब लोग आप लोग दोहराएंगे। Yes, it is modern business environment. And guys, तीन मेजर चीजों के ऊपर इस चैप्टर का फोकस है। सबसे पहला फोकस है इस चैप्टर का क्वालिटी के ऊपर, और what we can say cost of quality के ऊपर। दूसरा अपना सबसे बड़ा फोकस है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के ऊपर। एंड तीसरा अपना फोकस है सप्लाई चेन मैनेजमेंट के ऊपर, ठीक है ना। तो ये तीन सबसे इंपॉर्टेंट फोकस वाली चीजें हैं जो इस चैप्टर में पढ़नी है। क्या? सप्लाई चेन मैनेजमेंट, बराबर। फिर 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 उसके बाद टीक्यूएम, टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, ठीक है सर, पढ़ लेंगे। एंड तीसरी चीज जो इस चैप्टर में अपने को पढ़नी है वो है quality and basically cost of quality, बराबर है। यस सर। अब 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 अगर अपना ये फोकस है इसके ऊपर, तो आज का जो सेशन है वो मैं डेडिकेट करना चाहता हूं क्वालिटी के ऊपर। आज का जो सेशन है वो मैं डेडिकेट करना चाहता हूं किसके ऊपर? क्वालिटी के ऊपर। तो इसको आप लोग टिक मार्क मारेंगे आज। डन। सर क्या हम लोग को भी ये लिखते जाना है क्या साथ साथ में? देखो नोटबुक ओपन है और लिखना है तो लिख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट you know बाद में भी लिख सकते हो। प्लस ये जो Handwritten Notes है ये मैं तुम लोग के साथ शेयर करते ही रहूंगा, तो तुम लोग को एवरी डे बेसिस पे जैसे ही मेरा लेक्चर अपलोड होगा एट द सेम टाइम ये नोट्स भी अपलोड हो जाएंगे, so you will have access to them as well, ठीक है। प्लस आज मेरी इच्छा है कि मैं आप लोग को ये चैप्टर के I mean ये पार्ट के साथ साथ MCQ भी करवा दूं, because end of the day focus अपना एग्जाम है, कोई डाउट नहीं है, आपका भी मेरा भी। एंड ऑफ द डे मेरे को इंश्योर करना है कि बॉस मेरा MCQs एकदम स्मार्टली इजीली सॉल्व हो जाए। तो कुछ 20 MCQs फॉर एग्जांपल आज कर लेंगे, कुछ एक दो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस कर लेंगे, प्लस इस कॉन्सेप्ट का थियरी। तो मैं आपको फ्रैंकली बताऊं, इस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कौन सा concept, quality and cost of quality से रिलेटेड तीन चीजें हैं। एक है उससे रिलेटेड उसका थियरी, दूसरा है उससे रिलेटेड उसका प्रैक्टिकल, और तीसरा है उससे रिलेटेड उसका MCQ। तो ये तीनों चीजें अपने को करनी है, तब जाके ये पूरा इतना पार्ट अपना अच्छी तरह से कंप्लीट हो जाएगा, अच्छी तरह से कंप्लीट हो जाएगा ना। आज का ये अपना टारगेट है, समझ रहे हो ना। तो ऐसे अपन लोग क्या करेंगे, एवरी डे बेसिस पे एक थोड़ा टारगेट ले लेंगे। तुम लोगों को मैं ट्राई करूंगा इनिशियली बता दूं, कभी कभी will go beyond the targets also, कभी कभी थोड़ा अंडर द टारगेट भी हो जाएगा, बट एक टारगेट ट्राई करेंगे अपन लोग सेट करने का, सो that आपको पता रहे कि भाई चलो आज अपने को ये चीज करनी है। तो मॉडर्न बिजनेस एनवायरनमेंट में तीन चीजें हैं। कौन सी तीन चीजें हैं? Total quality management, sorry quality and cost of quality, total quality management and supply chain management. उसमें से अपन लोग आज किसके ऊपर फोकस कर रहे हैं? Quality and cost of quality के ऊपर, जिसका अपन थियोरी भी पढ़ेंगे, जिसका अपन प्रैक्टिकल भी पढ़ेंगे, जिसका अपन MCQ भी पढ़ेंगे। अब मैं इस क्वालिटी के बारे में तुम लोगों को बताऊं ना, तो कभी भी याद रखना यार, जब भी वर्ड तुम्हारे को क्वालिटी सुनाई देना, तुम्हारे को एक कंट्री का नाम हमेशा साथ में जुड़ा हुआ मिलेगा, and that country is Japan. जी हाँ, अब है ना थोड़ा सा मैं आपको बैकड्रॉप बताता हूं जापान का, ठीक है। अपन सबको पता है यार, जापान में वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे, हिरोशिमा नागासाकी बॉम्बिंग के टाइम पे एवरीथिंग वाज डिस्ट्रक्टिव, मतलब पूरी तरह से सब कुछ तहस नहस हो गया था। याद है आप लोगों को? ऐसा लगता था ना अपने को कि यार ये, ये किसने किया था पता है? यूएसए ने बॉम्बिंग किया था हिरोशिमा में, नागासाकी में न्यूक्लियर बॉम्बिंग किया था, एंड मतलब ऑलमोस्ट आधे से ज्यादा जो भी लोग थे उधर, एवरीबॉडी डाइड। एवरीबॉडी थॉट के यार यूएसए ने गलत किया, इतना गंदा बॉम्बिंग और जिसकी वजह से उतने सारे लोग वहां पे मारे गए, it was not good. But क्या आप लोगों को उसका बैकड्रॉप स्टोरी पता है? मुझे भी तब तक यही लगता था जब तक ये स्टोरी नहीं पता था कि USA is doing a wrong thing, but फिर बाद में पता चला कि यार ये यूएसए ने किया, it was a reaction. उसके पहले जापान ऑलरेडी एक बहुत बड़ी गलती कर चुका था वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पे एट the Pearl Harbor. जी हाँ, तो यूएसए में एक जगह है पर्ल हार्बर, वहां पे पर्ल हार्बर में बॉम्बिंग किया था जापान ने, एंड यूएसए को बहुत बहुत ज्यादा प्रॉब्लम पहुंचाई थी, एंड उसका बदला वर्ल्ड वॉर टू के साथ में लिया उन्होंने, ठीक है। सो वो टाइम पे जस्ट इमेजिन ना, अभी स्टोरी को समझो, वर्ल्ड वॉर वन में जापान ने पहले पर्ल हार्बर में बॉम्बिंग किया, which is a part of United States of America. वो टाइम पे वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पे यूएसए चुप रहा, बोला ठीक है सबका बदला लेगा तेरा फैजल, अपना भी टाइम आएगा, और आया। वर्ल्ड वॉर टू जब खत्म होने वाला था, at that point in time वो दो बॉम्बिंग करके यूएसए ने अपना बदला लिया और बॉम्बिंग किया। बहुत टाइम तक तड़पा ये रिवेंज लेने के लिए, but finally it took it. So it was a reaction, a revenge. Basically हुआ क्या, वर्ल्ड वॉर टू के बाद हिरोशिमा नागासाकी बॉम्बिंग के बाद, ओह Japan bombed and it was a bad bad time for them. 1940s की बात है ये, बट फॉर सम रीजंस उसके बाद भी जापानीज लोग इतने ज्यादा स्ट्रांग हैं, will power वाले हैं, that it did not budge them at all. जी हाँ, उसके बाद भी वो लोग रुके नहीं, थके नहीं, एंड 1960 में उन्होंने बना लिया अपना खुद का बुलेट ट्रेन, जो आज इंडिया इतना 60 इयर्स के बाद भी अभी तक खुद का बुलेट ट्रेन नहीं बना पाया। How did this all of this happen? So देखो, इनके यहाँ पे बॉम्बिंग हुआ, यूएसए और जापान, ये लोग दोनों का बहुत ज्यादा फिर बाद में एनिमिटी हो गया। अब जापान तो वाज लाइक ट्रैशेस। अब इन दोनों ने एक ट्रीटी काइंड ऑफ किया कि भाई हो गया भाई, तूने मेरे यहाँ पे बॉम्बिंग किया, मैंने तेरे यहाँ पे बॉम्बिंग किया, हिसाब बराबर बराबर बराबर। अब देख आने वाली जनरेशन को और प्रॉब्लम ना हो, इसके लिए अपन लोग दोनों है ना भी फ्रेंड्स बन जाते हैं। फ्रेंड्स नहीं तो एटलीस्ट एक अलायंस रखते हैं। तो अलायंस जब रखा वो लोग ने, तो उन्होंने क्या बोला पता है क्या? जापानीज पीपल ने अमेरिका के इकोनॉमिस्ट को, क्वालिटी मैनेजमेंट स्पेशलिस्ट को उन्होंने अपनी कंट्री में बुलाया और बोला कि अब हो गया सो हो गया, हमको अब ये वर्ल्ड वॉर के बाद दुनिया का सुपर पावर बनना है इन मैन्युफैक्चरिंग। बट जब ये इकोनॉमिस्ट और, अ, जो क्वालिटी स्पेशलिस्ट आए जापान में, उन्होंने देखा कि यार जो क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स जापान बना रहा है that was very bad. Shoddy word use करता है ना, S H O D D Y, तो इतना खराब वो लोग ने प्रोडक्ट्स बनाया। किसने? जापान ने। सो अगर जापान इतना खराब प्रोडक्ट्स बना के दे रहा है तो ऑब्वियसली कोई भी दुनिया में उसका प्रोडक्ट्स लेगा नहीं। तो जापान को लगा यार मेरे को तो मैन्युफैक्चरिंग का बेस्ट बनना है, बट मैं तो इतना बेकार प्रोडक्ट बना रहा हूं, तो ऐसे कैसे चलेगा? So this was absolutely not acceptable, this was absolutely not acceptable to them. So फिर बाद में उन्होंने बोला कि यार अब क्या किया जाए। तो ये जो इकोनॉमिस्ट है, क्वालिटी स्पेशलिस्ट है, उसमें से एक बहुत बड़ा नाम अब तो सबको पता है, आगे तुम लोग को ये चैप्टर में भी आएगा, जिसका नाम था एडवर्ड डेमिंग। तो Edward Deming from USA came to Japan. उसने वहां का पूरा सिस्टम देखा और बोला कि यार ये तो एकदम वर्स्ट क्वालिटी का प्रोडक्ट्स बना रहे हो तुम लोग, अगर तुम्हारे को मैन्युफैक्चरिंग का बेस्ट बनना है, अच्छा क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स बनाना है, then उसका एक ही तरीका है, एंड वो तरीका है कि आप मेरी बात को सुनो, मैं आपको पूरे क्वालिटी मैनेजमेंट के स्पेशलिस्ट के सब चीजें बताऊंगा, बट ये सब ठीक करने को आपको लग जाएंगे दस साल। क्या आप ये दस साल देने को रेडी है? जापान की हर एक पब्लिक ने बोला हाँ सर हम पूरा मेहनत करने को रेडी है। ठीक है, दस साल मांगे उसने, इतनी मेहनत की जापान के लोगों ने कि वो जो दस साल में उन लोग को मिलने वाला था ना, पांच साल में ये मिल गया, पांच साल में उन लोग को ये चीज मिल गया। यस, पांच साल के अंदर they were one of the best quality product manufacturers. सोचो किसने सोचा होगा, कहा हिरोशिमा नागासाकी बॉम्बिंग के बाद यूएसए और जापान का कोई टाई भी हो सकता था? नहीं सोचा था किसी ने। नाइनटीन सिक्सटी में ये जापान वालों ने सीधा का सीधा अपना क्या सक्सेस स्टोरी लिख दिया और बुलेट ट्रेन बना दिया, one of the fastest train of the world.
Right? Good good developed countries के पास भी वो नहीं है। और वही डेमिंग ने बोला दस साल लगेगा, इन्होंने पांच साल के अंदर, पांच साल के अंदर वो नामुमकिन को मुमकिन करके बताया, because they are people are very patriotic. वहां के जापान लोग बोलते हैं यार हम अपनी माटी के लिए अपनी जान भी दे देंगे, इतना वो लोग ने फोकस किया। और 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 फिर इसीलिए ये ये डेमिंग ने ही बोला कि अगर तुम लोग को मैन्युफैक्चरिंग का सुपर पावर बनना है then in that case इस चैप्टर में जो तीन चीजें बता रहा हूं उसी के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। QC quality control, TQM total quality management, SCM supply chain management. और ये तीन जब चीजें ज्वाइन हो गई ना, ये तीन चीजें जब ज्वाइन हो गई ना, that is what you know transform the whole manufacturing sector in Japan. समझ रहे हो? तो अब अगर अपने को कभी मैन्युफैक्चरिंग करना है, अपने को कोई क्लाइंट आता है जो बोलता है यार हम मैन्युफैक्चरिंग में जाना चाहते हैं, तो उसको आपको ये चैप्टर के साथ यूज टू करवाना है। तो सर अब क्या करने वाले हैं इस चैप्टर में? तो एक तो पहले क्वालिटी प्रोडक्ट बनाएंगे, क्वालिटी प्रोडक्ट है कि नहीं उसके लिए टीक्यूएम यूज करेंगे, और फिर कस्टमर खुश है कि नहीं उसके लिए सप्लाई चेन मैनेजमेंट यूज करेंगे। सो यहाँ पे स्टार्ट होता है मैन्युफैक्चरिंग से लेकर एंड होता है कस्टमर तक, मैन्युफैक्चरिंग से लेकर कस्टमर तक। क्या बोला? मैन्युफैक्चरिंग से लेकर कस्टमर तक सब इस चैप्टर में कवर किया करेंगे। चलो आओ स्टार्ट करते हैं। तो इस क्वालिटी के साथ अब मैं आप लोग को लेके चलता हूं स्टोरी नंबर टू के पास। तो स्टोरी नंबर वन से अपने को क्या पता चला कि यार क्वालिटी प्रोडक्ट्स बनाना है and Japan is like the pioneer of that. तो ये जो तीन कॉन्सेप्ट आप लोग पढ़ रहे हो ना, originate, one of the places where it originated and it was used extensively is where, correct, it is in Japan. अब इसके एग्जाम्पल नंबर टू के ऊपर आ जाओ। अब मेरे साथ आ जाओ मेरे एग्जाम्पल नंबर टू के साथ। मैंने आप लोगों को क्या बोला था कल आपका इंट्रोडक्शन सेशन में कि मैं आपको भर भर के एग्जाम्पल दूंगा, क्योंकि वो एग्जाम्पल से ही आप लोग को याद रहेगा कि अच्छा इस चैप्टर में क्या पढ़ाया था, और उस एग्जाम्पल से कनेक्ट करूंगा मैं किसको, कॉन्सेप्ट को। अब मैं आ रहा हूं मेरे एग्जाम्पल नंबर वन के बाद एग्जाम्पल नंबर टू पे। एग्जाम्पल नंबर टू से मैं कनेक्ट करूंगा कॉन्सेप्ट को और फिर बाद में प्रैक्टिकल और MCQ सम्स सॉल्व करेंगे। क्या बोलता है मेरा एग्जाम्पल नंबर टू, ध्यान से सुनना। एग्जाम्पल नंबर टू बोलता है मेरा, मेरा ही पर्सनल एग्जाम्पल है। मैं आपको एक बात बताऊं, मेरे लाइफ में ना कुछ ड्रीम्स थे जब मैं आपके जितना था। यस, जब मैं मेरा CA Final का एग्जाम दे रहा था या इंटरमीडिएट का मैंने एग्जाम क्लियर कर दिया था, and I was doing my articleship, when I was doing my Articleship at that point in time at that point in time मेरे ना कुछ ड्रीम्स थे, मैं आपको शेयर करता हूँ। मेरे तीन ड्रीम्स थे फ्रैंकली स्पीकिंग। एक मेरा ड्रीम था कि यार मेरे को है ना आईफोन लेना है, पता नहीं मैं I was very fascinated by Steve Jobs, the then founder of Apple, तो मेरे को एक आईफोन लेना था। दूसरा मेरा ड्रीम था कि मेरे को ट्रैवलिंग का बहुत शौक, तो मेरे को ट्रैवल करना है और कितना कैसा ट्रैवल करना है, मेरे को चाहिए था कि मैं थर्टी अंडर थर्टी कर लूं, मतलब thirty countries before I turn thirty. Yes, आप मानोगे नहीं, पच्चीस साल का था तब तक तो मेरी एक भी कंट्री नहीं हुई थी, बट फिर किया और हो गया थर्टी अंडर थर्टी। तो मेरा आईफोन का सपना था, पूरा किया। कब? सीए बनने के बाद जेपी मॉर्गन में जब जॉब लगा, सबसे पहला काम क्या किया? पहला महीने की सैलरी से घर वालों को खुश किया, दूसरे महीने की सैलरी से ये तोहफा हमने अपने आप को दिया है। तो मैंने आईफोन खरीदा, और वो भी मैंने जेपी मॉर्गन में था। तो जेपी मॉर्गन मतलब we have a lot of people clients in USA, तो यूएसए से वो टाइम पे आईफोन फोर मैंने स्पेशली मेरे लिए मंगवाया। वाह वाह वाह, बहुत बहुत फैसिनेशन था मेरे को। फिर ट्रैवल थर्टी अंडर थर्टी, तो पच्चीस साल तक तो मैं एक भी जगह नहीं गया था, बट फिर जो चालू किया मैं बोला यार अब रुकना नहीं है। तो आपको भी ऐसा कुछ ड्रीम्स रखना चाहिए and then try to achieve them, try to chase them. आप मुझे व्हाट्सएप करके बताओ यार आप लोगों का क्या ड्रीम है, और जिस दिन वो अचीव होगा उसी व्हाट्सएप पे रिप्लाई करके देना ड्रीम अचीव्ड, टिक मार्क। वैसे अभी तो फिलहाल एक ही ड्रीम होगा, क्या सर बस सीए बन जाए, नाम क्या के सीए लग जाए, I know I know. And third मेरा ड्रीम था to own my own car. Yes, ठीक है ना, कार लेंगे, फैमिली को कार में घुमाएंगे। So that is what will be the best thing for me and for them. तो मेरे को कार का काफी काफी, अ, बचपन से ही शौक था। सो, बस इसी से रिलेटेड मेरा एग्जाम्पल नंबर टू आता है। जब मैंने आर्टिकल, फिर मेरा सीए बन गया मैं, तो जैसा मैंने तुम लोग को बोला कुछ मेरे ड्रीम्स थे, मैंने उनको पूरा करना चालू किया, और उस ड्रीम्स में, उस ड्रीम्स में मेरे पास आया आईफोन, खरीद लिया, travel thirty under thirty done. And then फिर मैंने और एक चीज खरीदी, वो मेरी गाड़ी। जी हाँ, मैंने खरीदी अपनी फेवरेट आई ट्वेंटी। वो टाइम पे यार मतलब बहुत बहुत खुशी हुई थी ये खरीद के, तो आई ट्वेंटी मैंने खरीदी बहुत बहुत खुशी के साथ। अब मेरा एग्जाम्पल यहाँ पे स्टार्ट होता है। तो मैंने क्या किया, मैंने खरीदी एक ब्रांड न्यू कार। क्या ब्रांड न्यू कार खरीदी मैंने? आई ट्वेंटी। सो मैंने खरीदी new car which was I twenty, right. अब मेरा बहुत ज्यादा ट्रैवलिंग नहीं था कुछ, फ्रैंकली स्पीकिंग बोलता हूं। तो मैं क्या करता था, मेरा, मैं आई ट्वेंटी ली थी, तो मैं क्यों क्या करता था, मैं मेरे घर से जाता था मेरे ऑफिस में, which was approximately, uh, fifteen kilometres दूर। फिर बाद में मैं ऑफिस से घर पे आता था, अगेन वही फिफ्टीन किलोमीटर, तो अप्रोक्सीमेटली twenty five to thirty kilometres का मेरा daily run Monday to Friday. इसके अलावा, इसके अलावा तो ये एक चीज करता था मैं, और दूसरी चीज मैं जो करता था, और दूसरी चीज जो मैं करता था कि भाई कभी वीकेंड्स के ऊपर निकल लिए कहीं पे, से फॉर एग्जांपल कभी फैमिली के साथ लोनावला चले गए, कभी फैमिली के साथ लोनावला चले गए, कभी कहीं और चले गए, ऐसे करके मेरा गाड़ी यूज होता था। Not much, मतलब मैं आपको बोलूँ तो कितना हुआ महीने का, हार्डली डेढ़ दो हजार हुआ, साल का भी, साल का दस हजार भी मेरा मान मान होता था। तो बेसिकली ये मेरा रनिंग था। अब ध्यान से सुनना, ऐसे करते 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 मेरा ईयर वन खत्म हो गया, ठीक है, ईयर वन मेरा कंप्लीट। अब आप मुझे बताओ, जब ये मेरा ईयर वन कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद में मालूम है वो लोग का एक कॉल आता है, वो लोग बोलते हैं कि सर आपकी गाड़ी को मेंटेनेंस के लिए भेजो जरा। मैंने बोला अच्छा ठीक है भेजता हूँ, कितना पे करना पड़ेगा? भाई मारवाड़ी आदमी हूँ, पहला क्वेश्चन तो आएगा ही ना, पहला क्वेश्चन अपने दिमाग में एक ही चीज का आता है, क्या सर कितना पैसा लगेगा? तो उसने बोला सर आप टेंशन मत लो, फर्स्ट ईयर है ना तो फर्स्ट ईयर का ज्यादा नहीं है, it is only fifteen thousand. तो आप लोग बोलोगे सर यूजुअली तो तीन साल फ्री होता है ना। नहीं, उसके लिए वो लोग ने तभी बोला था जब मैंने खरीदा था कि सर तीन साल का आपको चाहिए तो अलग से आप एक्स्ट्रा ले लो तो फ्री आपको मिल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने नहीं लिया वो तीन साल का कुछ वो लोग ने एक एक्स अमाउंट बोला था, मुझे याद भी नहीं है। मैं बोला नहीं यार मेरा इतना रनिंग नहीं है तो जरूरत नहीं। अब मेंटेनेंस के लिए कॉल आया, पंद्रह हजार रुपया उसने बोला। मैं सोच में पड़ गया, जैसा मैंने बोला मारवाड़ी आदमी है तो थोड़ा ज्यादा सोच लेता है कॉस्ट के बारे में। मैंने दो तीन जन को फोन लगाया जिनके पास कार्स है, एक दो कजिन्स को, एक दो बड़े रिलेटिव को, उनको बोला कि यार देखो ऐसा ऐसा है, पंद्रह हजार रुपया वो मेंटेनेंस का मांग रहा है, पर मेरा तो ज्यादा रनिंग हुआ ही नहीं है, हार्डली कुछ रनिंग हुआ है मेरा तो, समझ रहे हो, एक साल में, तो क्या मेरे को ये मेंटेनेंस करवाना चाहिए? और मेरा गाड़ी एकदम मस्त चल रहा है, मस्का मक्खन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उन्होंने बोला नहीं नहीं संकल्प ऐसा नहीं होता है, मेंटेनेंस जो है वो करवाना पड़ता है, तो आप मेंटेनेंस करवा लीजिए, it will be better for you, it will be better for you. So I said ठीक है चलो करते हैं। सोचा फिर मैंने, फिर फ्रेंड्स को भी पूछा तो उसने बोला हाँ हाँ भाई मेंटेनेंस तो करवाना ही पड़ता है यार, पूछ क्या रहा है उसमें पूछने की बात ही नहीं है। फिर भी यार मेरा दिल नहीं माना, <laughs> समझ रहे हो ना, मैं बोला नहीं नहीं मेंटेनेंस मैं नहीं कराएगा, नहीं कराया मैंने मेंटेनेंस, सच्ची बोल रहा हूँ। और ये एक्चुअली हाँ आपकी कसम खा के बोलता हूँ, ये सच्ची घटनाओं पे आधारित है, कोई मतलब इसमें मेरा खुद का कोई स्टोरी नहीं बना रहा हूं मैं, जेन्युइनली मेरे साथ ऐसे ही हुआ। फिर बाद में आया मेरा ईयर टू, फिर बाद में आया मेरा ईयर टू, ईयर टू पे वापस से उनका कॉल आया, अच्छा तो सर आपने मेंटेन करवाया कि नहीं करवाया? मैं बोला यार नहीं यार दिल नहीं मान रहा है, जरूरत नहीं है, इतना अच्छा चल रहा है गाड़ी, क्यों फालतू में करूँ। वो बोलते हैं ना कुछ हुआ नहीं है तो डॉक्टर के पास क्यों जाने का।
समझ रहे हैं? तो मैंने मेंटेनेंस नहीं करवाया। ईयर टू आया, ईयर टू भी वापस से वो लोग का कॉल आया, उन्होंने बोला सर मेंटेनेंस करवाना है, कब भेजना है आदमी को? मैं बोला अरे रुको यार, कितना होगा मेंटेनेंस का? बोला सर आपने ना ईयर वन में कराया नहीं, अब इसके लिए हम लोग का क्यूमुलेटिवली सर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड होगा। बोला क्या करोगे तुम लोग मेंटेनेंस में? बोला सर ऑयल फिल्टर चेंज करेंगे, आपका गियर चेक करेंगे, इंजन ऑयल डालेंगे नया, सब बताया वो लोग ने। बोला पर मेरा गाड़ी तो एकदम बराबर चल रहा है। बोला सर बराबर है, बट होता है कई बार आपको नहीं समझ में आएगा, हम लोग देख लेंगे ना, एक चेकअप हो जाएगा। बोला ठीक है मैं आपको बताता हूँ दो दिन में। फिर वापस से मैंने वही फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को कॉल किया। बोला क्या तू यार ऐसा कर रहा है संकल्प, करवाना पड़ता है मेंटेनेंस तो करवाना पड़ता है। बोला बट यार मेरा एकदम गाड़ी मस्का चल रहा है, फिर क्या प्रॉब्लम है? तो बोला देख यार तेरे को जो करना है तू कर, अभी इस चीज के लिए वापस फोन मत करना, हम लोग के हिसाब से करवाना चाहिए, बाकी तेरी इच्छा। मैं बोला नहीं मैं तो नहीं करवाएगा। ओ, तेरी इच्छा मत करवा। तो मैंने सेकेंड ईयर भी मेंटेनेंस नहीं करवाया, जेन्युइनली। हाँ जेन्युइनली। आप बोलोगे सर कितने चिंदी हो आप, मतलब कितने, अरे यार क्या करूं, पैसा यार अपने मेहनत करके कमाते हैं और नहीं लग रहा है तो यार क्यों मैं जबरदस्ती वो करूं यार। देखो तुम लोग समझ पा रहे हो कि नहीं, तुम लोग मुझे खाली एक व्हाट्सएप करके जेन्युइनली बताना कि तुम लोग मेरी जगह होते तो क्या करते, मतलब तुमको ये चिंदी बना लग रहा है, तुमको लगता है नहीं नहीं सर हम लोग तो करवाते हैं, अब आपके जैसे चिंदी नहीं है। ठीक है भाई, जो तुम्हारी इच्छा, जो बोलना है बोलो। फिर आया ईयर थ्री, फिर आया ईयर थ्री, ईयर थ्री में वापस से मैंने मेंटेनेंस के लिए कॉल आया मेरे को, वापस से ईयर थ्री का मेंटेनेंस का कॉल आया, बोला कि भाई क्या करना है? मैं बोला बोलो क्या करना है। तो बोला कि रुपीस थर्टी फाइव थाउजेंड लगेगा सर आपका, थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज करवाना है कि नहीं? मैं बोला अभी तक मेरा गाड़ी तो एकदम टनाटन टकाटक चल रहा है विदाउट एनी हैसल्स व्हाटसोएवर। अब thirty five thousand rupees third year पूछ लिया मैंने as usual. Now third year, what do you feel? Will I do the maintenance cost? Now they have told thirty five thousand rupees. Sir, now हम अब आपको अच्छी तरह से जानते हैं सर, आपने ये पक्का नहीं कराया होगा। हाँ नहीं कराया क्योंकि मेरी गाड़ी सही चल रही थी तो मैंने नहीं कराया। तुमको कोई तकलीफ? सर तकलीफ तो आपको होने वाली है। हाँ ठीक है ना, देखा जाएगा। अब ऐसे चलते चलते कहानी आगे बढ़ती गई। थर्ड ईयर के बाद कुछ तीन चार महीने बाद थोड़ी मेरी गाड़ी से आवाज आने लगी, थोड़ी मेरे को आवाज आने लगी। बोला ठीक है ना, कोई बात नहीं, अभी मेंटेनेंस करवा लेंगे। फोर्थ ईयर मैंने सोच लिया, मैं बोला अभी तो पक्का करवाऊंगा ही करवाऊंगा। एक्चुअली ना ईयर वन पे भी यही सोचा था कि ईयर वन जाने दो, ईयर टू के बाद मैं करवाऊंगा ही करवाऊंगा पक्का।
निकल गया ईयर टू ईयर थ्री आया। ईयर थ्री पे तो मैंने सोचा ही था करवाऊँगा, बट गाड़ी सही चल रही है तो क्यों करवाऊं, तो मैंने छोड़ दिया। फिर आया फोर्थ ईयर, मैंने फोर्थ ईयर में बोला अब तो मैं करवाऊँगा ही, क्यों? क्योंकि गाड़ी में से आवाज आना चालू, गाड़ी में से और भी कोई इश्यूज आना चालू हो गए। अब फोर्थ ईयर खत्म और उनका कॉल आया, उन्होंने बोला कि सर मेंटेनेंस करवाना है। मैं बोला हाँ कितना? उसने बोला सर पचास हजार रुपया लगेगा। मैं बोला अरे यार बहुत ज्यादा है, बट ठीक है चल लेके जा, फिर बाद में देख के बता कितना एक्स्ट्रा कॉस्ट लगने वाला है टोटल। एंड then उसका कॉल आया मेरे को नेक्स्ट डे पे, ईयर फोर पे जब मैं मेंटेनेंस के लिए दे चुका था गाड़ी, उसके बाद मेरे को उसका कॉल आया, sir one lakh fifty thousand rupees is the total cost that you have to pay. जी हाँ, बोलो क्या करना है सर? मैं बोला क्या, क्यों मेंटेनेंस का इतना ज्यादा क्यों? आपने तो बोला था ना फिफ्टी थाउजेंड जो है वो मैं देने को रेडी हूं। सर आप समझे नहीं, आपकी गाड़ी में मेंटेनेंस तो हम करने ही वाले हैं, उसके अलावा सर दो तीन वायर है वो टूट गए हैं, उसके अलावा डैशबोर्ड में इश्यूज है, इंजन में इश्यूज है, फलाना ढिंकना ये वो, और बोला sir one lakh fifty thousand rupees लगेगा। मैं बोला नहीं नहीं इतना नहीं कराने का। फिर मैं लेके आके दूसरे एक मैकेनिक को दिखाया, लोकल मैकेनिक, उसने भी बोला सर खर्चा तो है, खर्चा तो करना पड़ेगा आपको, क्यों तीन साल आपने इतना मेंटेन नहीं किया? बोला यार ये क्या खुफिया बनती है, मतलब सर बस अब तो गए। And this is when I realize, this is when I realize क्या quality comes with a cost. याद रखना ये जिंदगी भर, लिख लो कहीं पे, क्या quality comes with a cost. और उस दिन मैंने ये खर्चा तो करवाया डेढ़ लाख रुपए का, बट उसके बाद भले ही कुछ ना हो मेरी गाड़ी में, मैं एकदम अच्छी तरह से उसको मेंटेन करना चालू कर दिया। अगर यही मैंने मेंटेनेंस सही करवा लिया होता स्टार्टिंग में से ही, then in that case आज मुझे ये दिन देखने की जरूरत नहीं पड़ती एंड इतना बुरा हाल नहीं होता मेरा। समझ रहे हैं आप लोग, समझ रहे हैं? फिर जिस दिन मैंने बीएमडब्ल्यू ली उस दिन लोगों ने मुझे कॉन्ग्रेचुलेशन बोलने के ज्यादा ये बोला, ए भाई अपनी गाड़ी को मेंटेन करना, ये तो ठीक था छोटे मोटे में हुआ, वहाँ पे पंद्रह डेढ़ लाख नहीं सीधा पंद्रह लाख का खर्चा आएगा। बोला हाँ हाँ पता है पता है, चल ज्यादा वो राग मत कर, ठीक है पता है पता है, और नहीं तो क्या आगे बढ़े। तो anyways that is when I realize that yes quality comes with a cost and that is what Japanese people made the whole world realize, giving the whole world the concept of cost of quality, जिसके बारे में अब मैं आप लोग को बताने वाला हूं, ठीक है ना। तो क्या है ये quality? It comes with a cost, ठीक है। अगर यही क्वालिटी के ऊपर मैंने ध्यान दिया होता तो मुझे आज जो मेरा काम शायद पंद्रह हजार इंटू चार साठ सत्तर हजार में हो गया था, आज मेरे को उसका effectively one lakh fifty thousand rupees देना पड़ा। और दो तीन आपको मैं रियल लाइफ एग्जांपल बताता हूं। क्या तुम लोग सब लोग ने सैमसंग नोट सेवन के बारे में सुना है? क्या तुम लोग ने सैमसंग नोट सेवन के बारे में सुना है? ये सैमसंग नोट सेवन, ये सैमसंग नोट सेवन का जो बैटरी है ना, that battery exploded, boom, that battery exploded. अब because that battery exploded, because that battery exploded, इतना बड़ा उन लोग को ये क्वालिटी की वजह से, क्वालिटी अच्छा नहीं रखा, उसकी वजह से कितना बड़ा कॉस्ट सहन करना पड़ा पता है? इतने जितने भी सैमसंग नोट सेवन थे वो लोग को रिकॉल करना पड़ा। उनका मार्केट में goodwill and reputation was very down. Public बोला कि भाई नहीं लेने का है यार, जिंदगी या नोट, नोट सैमसंग का फोन, दोनों में से एक चूज करो भाई, ये फोन किया तो जिंदगी जाएगी, जिंदगी चाहिए तो सैमसंग का फोन मत यूज करो, ऐसा सब पब्लिक बोलने लगा। क्यों? खाली एक चीज की वजह से, and that was because Samsung Note seven did not have a good quality battery. अगर उसने क्वालिटी के ऊपर खर्चा किया होता सैमसंग ने, तो आज उसको ये सब चीज फेस नहीं करनी पड़ती। ऐसी और एक कंपनी है जिसका नाम है फोक्सवैगन दस ऑटो, नाम तो सुना होगा सेनोरिटा। फोक्सवैगन की जो गाड़ियां है अमेरिका में, उनको है ना एक पीसीई लगाना पड़ता है, पॉल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट, अपनी हर गाड़ी में। But this comes with a cost. तो उन्होंने बोला छोड़ना, कौन देख रहा है, तो उन्होंने पॉल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट नहीं लगाया। तब यूएसए की अथॉरिटीज को ये चीज पता चला, तब यूएसए की अथॉरिटीज को ये चीज पता चली, एंड यूएसए की अथॉरिटीज ने बोला बॉस ये क्या हो गया, तुम लोग ने ये फोक्सवैगन का ये पीसीई क्यों नहीं लगाया? एंड इसकी वजह से Volkswagen has to had to recall all the cars. Volkswagen had to recall all the cars. Yes, कितना बड़ा नुकसान हुआ होगा ना, अपन सोच भी नहीं सकते। एक बार मोबाइल रिकॉल करना ठीक है, ठीक तो नहीं है क्योंकि आपका रेपुटेशन जाता है। आपको अभी ये, ये लोगों को उसको रिकॉल किया, रेपुटेशन गया, गुडविल गया, ये लोग को उसको रिप्लेस भी तो करना पड़ेगा, और वो भी replace with a better battery. They had a tough time, but ठीक है, इंप्रूव किया उन्होंने, and today one of the leading companies in mobile phones. Same was the case with Volkswagen. उन्होंने रिकॉल किया, फिर बाद में उसमें ये पोल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट डाला, एंड then फिर बाद में, uh, रीडिलीवर किया। They had a tough time guys, they had a tough time. बस ऐसा ही कुछ सिनारियो है। सो अपने को ध्यान में रखना है, अपने को ध्यान में रखना है कि यार ये जो क्वालिटी रिलेटेड इश्यूज है, ये जो क्वालिटी रिलेटेड इश्यूज है, ये नहीं होने चाहिए। Because अगर क्वालिटी रिलेटेड क्वालिटी को आप ध्यान नहीं दोगे ना, then in that case उसका इंपैक्ट बहुत ज्यादा होगा। भले ही आप संकल्प के एग्जाम्पल से सीख लो, या सैमसंग नोट सेवन से, या पोल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट वाले फोक्सवैगन से, या आपके पास कोई एग्जाम्पल हो तो मुझे जरूर बताना। Would love to know your side of story as well. फिर उन्होंने अभी आज की तारीख में फोक्सवैगन, सैमसंग कुछ भी बेचता है ना, तो उसको दस बार टेस्ट करवा के देखता है क्वालिटी बराबर है कि नहीं, एंड फिर बेचता है, giving rise to our first concept जिसका नाम है कॉस्ट ऑफ क्वालिटी।
जिसका नाम है कॉस्ट ऑफ क्वालिटी। जी हाँ, सो ये कॉस्ट ऑफ क्वालिटी क्या बोलता है, let's see, let's see ये कॉस्ट ऑफ क्वालिटी क्या बोलता है। तो कॉस्ट ऑफ क्वालिटी बोलता है कि अगर आप कोई प्रोडक्ट को बना रहे हो तो एंश्योर करो कि आप उसके क्वालिटी के ऊपर फोकस करो, because otherwise आपका क्वालिटी खराब निकला, मतलब डिफेक्टिव निकला, then in that case it is not good from a overall perspective. Yes, and इससे, इससे it gave rise to something called as cost of good quality. This gave rise to concept of cost of good quality. और दुनिया में बोला गया कि अगर आप कॉस्ट ऑफ गुड क्वालिटी के ऊपर फोकस करोगे, अगर आप कॉस्ट ऑफ गुड क्वालिटी के ऊपर फोकस करोगे तो by default cost of bad quality कम हो जाएगा। By default cost of bad quality कम हो जाएगा। जी हाँ, सो बस यही कॉन्सेप्ट है अपना क्यूसी का, क्वालिटी कॉस्ट का। अब संकल्प को याद करो, अगर संकल्प ने तब मेंटेनेंस के ऊपर ध्यान दिया होता तो आज उसको जो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का एक साथ फटका लगा वो नहीं लगता। अगर सैमसंग नोट सेवन ने cost of good quality which is testing the battery, good quality battery, good quality raw material use किया होता तो कॉस्ट ऑफ बैड क्वालिटी उसको फटका नहीं लगा होता। समझ रहे हैं? Volkswagen cost of good quality के ऊपर खर्चा किया होता, cost of bad quality automatically कम हो गया हो जाता। बट इन लोगों ने कॉस्ट ऑफ गुड क्वालिटी पे खर्चा नहीं किया, इनका कॉस्ट ऑफ बैड क्वालिटी इतना ज्यादा बढ़ गया that it was a disaster for them. समझ में आई मेरी बातें? बस यही कॉन्सेप्ट है कॉस्ट ऑफ क्वालिटी का। तो अब मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल के थ्रू कॉन्सेप्ट दिमाग में घुसा दिया है। अब अपन अपना बुक खोलेंगे एंड इसको पूरी तरह गो थ्रू करेंगे and I am sure you will be able to manage it. I am sure you will be able to manage it. क्या बोलता है पब्लिक, करें स्टार्ट? तो चलो ऑन that note, अब अपना नोटबुक खोलने का टाइम आ रहा है, बट बट चलो चलो मैं अब यहाँ पे एक लास्ट नोटबुक खोलो तुम लोग, उसके पहले एक और चीज बता दूं। देखो ये है ना तुम्हारे एग्जाम्स के तरह है। मैं एक बहुत बड़ा कटाक्ष आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूं। कटाक्ष का मतलब समझता है? कटाक्ष का मतलब होता है सरकैज्म। एक बहुत बड़ा सरकैज्म आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं। अगर आप अपनी पढ़ाई के ऊपर अभी ध्यान देंगे, अगर आप अपनी पढ़ाई के ऊपर अभी ध्यान देंगे, then in that case आपका फेलियर होने का चांसेस कम हो जाएगा। तो study hard and study well today so that failure doesn't come to you. और अगर <laughs> समझ गए ना? Study <laughs> starts of good quality. <laughs> बस कुछ चीजें बोले भी नहीं समझ जाते हैं, तो आई होप अगर वो आप बोले भी ना समझ गए तो इसका मतलब आप कॉन्सेप्ट भी समझ गए। वैसे आप लोगों को बताते रहना आप लोगों को ये सिस्टम कैसा लगा, जो अभी मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल बताया, एग्जाम्पल को बताते बताते आपके दिमाग में ये कॉन्सेप्ट सेट कर दिया। अब अपना अपना बुक खोलेंगे, कॉन्सेप्ट के ऊपर जाएँगे and will be done. So आप लोगों को प्लीज मेरे को बता देना ना, इसके लिए व्हाट्सएप पे साथ अपन लोग कनेक्टेड हैं कि you should get in touch with me to tell कि भाई एक रेगुलर काइंड ऑफ फीडबैक भी मिल जाएगा मेरे को कि हाँ भाई चलो चीजें सही एंड पे चल रही है नहीं चल रही है in terms of speed and everything. चलो डन, समझ में आ गया। So basically cost of quality बोलता है, बेसिकली कॉस्ट ऑफ क्वालिटी बोलता है कि आप प्री प्रोडक्शन या ड्यूरिंग प्रोडक्शन के ऊपर अगर प्रॉपर ध्यान देंगे, जिसको बोलते हैं अपन cost of good quality, then in that case, then in that case cost of bad quality, अभी I hope आप लोग के दिमाग में मैंने घुसा दिया होगा, ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा, which is nothing but your post production things. If pre production is taken care of, post production, aha life इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला, राइट। चलो अब नोटबुक्स ओपन करने का टाइम आ गया है and let's get in touch with the concepts and theory. तो I hope आप लोग को मोटा मोटा समझ में आ गया होगा what exactly this concept is. Now you have to open the book. अब मैं आप लोग को एक एक चीज डिटेल में बताऊँगा। At the same time and में इवेंचुअली आप लोग को चाहिए कि सर मॉड्यूल की सारी चीजें कवर हो रही है कि नहीं, वो सब चीजें भी आप लोगों के साथ मैं एंड में क्रॉस चेक करवा दूँगा, so that you feel confident. So Modern Business Environment से अपन स्टार्ट कर रहे हैं। तो देखो सीन क्या है कि पहले ट्रेडिशनल एनवायरनमेंट से कैसे चीजें चेंज होके अब न्यू एनवायरनमेंट में आ रही है। एक और चीज मैं आपको बता दूँ कि थोड़ा अपने को है ना इसमें थ्योरी बराबर पढ़ना पड़ेगा। Reason being MCQ based exam है तो एमसीक्यूज कहीं से भी आ सकते हैं। सो इसके लिए मैंने थ्योरी प्रॉपरली लिया है और अब मैं क्लास में भी करवा दूँगा। So we are through in the class itself. मतलब मेरी इच्छा है कि क्लास के बाद आप लोग कुछ ज्यादा ना करो अनटिल अनलेस मैं थोड़ा एमसीक्यू कुछ होमवर्क दे दूँगा या कुछ एक दो प्रैक्टिकल सम्स का होमवर्क दे दूँ, that is a different thing, but other than that तो मैं क्लास में ही सारी चीजें करवा दूँगा। Come, during the past two decades, the business environment in many sectors has been characterized by rapid changes, and one of the rapid change is focus on quality.
The environment here is changing, dynamic in nature, and the modern business environment has changed drastically and shaped entirely in a very different manner. And you know what? See this. It has become a challenge for business managers to understand their business environment and formulate business plans and policies accordingly. So, अब इतना इजी नहीं है अपने लिए, कोई भी बिजनेस के लिए इंश्योर करना है कि बॉस अपना policies and plans are in place. Don't worry, ये सब कुछ MCQ में नहीं आएगा, जहां पे जो चीज आएगी मैं बताऊंगा। ये जनरल इंट्रोडक्शन है, कोई भी चैप्टर का जो इंट्रोडक्शन होता है वो है, नथिंग रे। मतलब इन शॉर्ट ये लोग बोल रहे हैं बिजनेस एनवायरनमेंट में बहुत सारी चेंजेस हो गए हैं, वो चेंजेस को हर मैनेजर को अडॉप्ट करना है, उसको प्लान एंड पॉलिसीज में कन्वर्ट करना है एंड इंश्योर करना है that it is been executed properly. The advanced business functions and operations have gone to the new levels, and the role of accounting is one of the most reliable functions in business. So अपने को as accountants, we have to ensure that we are also adapted to these new environments. पहला, सबसे पहला ट्रेडिशनल एनवायरनमेंट क्या था? ट्रेडिशनल एनवायरनमेंट था, प्राइस होता था cost plus approach, but now the environment is competitive pricing. समझ रहे हैं आप लोग? अब क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि पहले हुआ करता था sellers market, now it is buyers market. ये दिख रहा है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एमबीई। एमबीई का मतलब होता है मॉडर्न बिजनेस एनवायरनमेंट। तो बिजनेस एनवायरनमेंट कैसे चेंज हुआ है? फ्रॉम, मैं इधर लिख देता हूं भाई, ट्रेडिशनल एनवायरनमेंट मतलब ये अपना हुआ करता था सेलर्स मार्केट से, अब ये चेंज हो गया है टू बायर्स मार्केट, राइट? तो सेलर्स मार्केट का मतलब क्या था? जो अपना प्रोडक्ट बेच रहा है उसका वट वो डिसाइड करता था, बॉस मेरे हिसाब से ही मैं बेचूंगा, प्राइस कॉस्ट प्लस, मतलब मेरा जो कॉस्ट हुआ है उसके ऊपर मैं मेरा प्रॉफिट ऐड करूंगा 20% और उतना जो प्राइस होगा उतना आपको मेरे को देना पड़ेगा, चलेगा तो बोलो, अदरवाइज देख लो भाई, हाँ बता रहा हूं मैं आपको। सो क्या हो गया ये? ये हो गया कॉस्ट प्लस अप्रोच। दूसरा, अब एनवायरमेंट कैसा हो गया है? कॉम्पिटिटिव एनवायरमेंट हो गया है। अब मार्केट का जो प्राइस चल रहा है ना उसके हिसाब से मैं बेचने वाला हूं। मार्केट का जो प्राइस चल रहा है ना उसके हिसाब से मेरे को मेरा प्राइस डिसाइड करना पड़ेगा। पहले जैसा नहीं, मैं मेरा कॉस्ट देखूंगा, उस पर प्रॉफिट ऐड करूंगा, फिर प्राइस बताऊंगा, क्योंकि तभी कम सेलर्स थे। आज बहुत सारे सेलर्स हैं, तो इसके लिए it is now become a buyers market, क्योंकि बायर्स बोलते हैं बॉस तू नहीं देगा मैं किसी और के पास, तू नहीं कोई और सही, कोई और नहीं कोई और सही, बराबर है। तो वो मार्केट हो गया है अभी। सो, पहले प्राइस था cost plus, now it is competitive. पहले response time determined by suppliers, वो आपको बता था भाई 10 दिन बाद दूंगा, 15 दिन बाद दूंगा। अभी Just in time, immediately आपको रॉ मटेरियल मिल जाएगा, कस्टमर को उसका फाइनल प्रोडक्ट मिल जाएगा। So things have become very fast. पहले कितना टाइम लगता था ना, पहले आप लोग के मम्मी पापा को पूछो, उनको टेलीफोन कनेक्शन चाहिए ना तो छह महीना एक साल आज अप्लाई करेंगे, एक साल के बाद टेलीफोन कनेक्शन आएगा। मतलब टेलीफोन कनेक्शन आना यानी आपको मिठाइयां खिलाई जाती थी, है कि नहीं? क्यों? Because response time was slow, now it is fast. Quality जो प्रोडक्ट बना रहा है वो डिसाइड करता था, आज कस्टमर के एक्सपेक्टेशन से भी बेटर है, बेटर देन कस्टमर्स एक्सपेक्टेशंस, इतना अच्छा क्वालिटी मिल रहा है कोई भी प्रोडक्ट का, है कि नहीं? And last is performance which was dictated to the customer. अब चीजें इफेक्टिव है, एफिशिएंट है एंड सही मायने में ये परफॉर्मेंस दे रही है, right? So this is how the whole business environment is worked out. Things have moved from sellers approach to buyers approach. Are we understanding guys? ठीक है, सो आई थिंक इधर तक चीजें आप लोगों को समझ में आ गई होगी, nothing great as such. So sellers environment से बायर्स एनवायरनमेंट पे आ रहा है, किन कारणों की वजह से? सो ऑब्वियसली सबसे इंपॉर्टेंट है इधर ग्लोबलाइजेशन ऑफ वर्ल्ड इकोनॉमी। ठीक है, पहले है ना, ठीक है ना, 1991 में अगर आप लोगों को याद हो तो एलपीजी आया, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। ग्लोबलाइजेशन होते ही a lot of companies which were outside India came to India और वो लोग इंडिया में अपने प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज सेल करने लगे। अब जैसे ये प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज वो लोग इंडिया में सेल करने लगे, हुआ क्या इसकी वजह से, ध्यान से समझना, जो लोकल प्लेयर्स थे ना उनको कंपटीशन मिल गया ग्लोबल प्लेयर्स के पास से। तो अभी पहले क्या होता था कि भाई एक ही बंदा कैलकुलेटर बेच रहा है इंडिया का, अब अमेरिका का बंदा आ गया, यूके का बंदा आ गया और वो भी साथ में कैलकुलेटर बेच रहा है। अब ऑब्वियसली वो ज्यादा एक्सपीरियंस्ड है, उसका क्वालिटी ज्यादा है, तो उसकी वजह से देयर वर मोर सेलर्स, और सेलर्स बढ़ते ही बायर्स का वट अलग ही हो जाता है। बायर्स को लगता है बॉस अब हम हमारे हिसाब से चलेंगे। So what are the reasons how modern business environment is now characterized? It has now become buyers market. क्या रीजन है? ग्लोबलाइजेशन, वर्ल्ड इकोनॉमी हो गया है पहला। दूसरा, fierce competition among organizations within and across countries. अब मैं कॉम्पीट कर रहा हूं खाली अपने इंडिया के आ, साथ नहीं, आउटसाइड इंडिया के भी चीजों के साथ। से फॉर एग्जांपल अभी ये यहाँ पे ये देखो, इधर पानी की बॉटल है। अब पानी की बॉटल में खाली एक बिस्लेरी है जो इंडिया का प्लेयर है, बाकी तो कितने सारे बाहर के प्लेयर्स भी आ गए। जस्ट एक एग्जांपल ले रहा हूं आपको मैं। आप अपना लेक्चर देख रहे हो लैपटॉप पे, मोबाइल पे, राइट? पहले खाली Indian people who would produce laptop और दिस, अब आउटसाइड वाला भी, तो there is a fierce competition, right? Then using new managerial methods, नए नए टेक्निक्स आ गए, global access capacities in production, services and in some areas of development.
चाइना, चाइना के पास इतना, क्यों चाइना कोई भी चीज को इतना सस्ते में बेचता है? And it is a true fact. मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो मैन्युफैक्चरिंग में, वो लोग बोलते हैं यार चाइना जो चीज इंडिया में मैन्युफैक्चर करने को बीस रुपया लगता है ना, चाइना वो दो रुपए में हमारे को मैन्युफैक्चर करके दे देता है। How is it possible? Only because of one thing, या क्या ग्लोबल एक्सेस कैपेसिटीज। उसके पास इतना, इतना उसने प्रोडक्शन कैपेसिटीज अपना बढ़ा दिया लास्ट बीस साल में दैट उसके पास एक्सेस कैपेसिटी, तो एक्सेस कैपेसिटी है तो it can sell it at a lower price, right? So global excess capacities in production and in some areas of development. Availability and accessibility of data and knowledge. So अब data easily available है thanks to the internet. कोई भी चीज का प्राइस मुझे चाहिए, एक मैंने अमेज़न पे डाल दिया, फ्लिपकार्ट पे डाल दिया, चप्पे चप्पे का प्राइस मेरे को मिल जाएगा, right? Availability and accessibility of data and knowledge, timely availability of material and services. तो मटेरियल, सर्विसेज सब चीजें अब अवेलेबल है, जिसकी वजह से क्या हुआ है वो समझो। Now the market is buyers market. Buyers को इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, नॉलेज अवेलेबल है, मटेरियल सर्विसेज अवेलेबल है, ease of global travel and transportation. Easy है, जाओ चाइना में सिंपल सस्ता माल लेकर आ जाओ। अब मेक इन इंडिया के बाद इंडिया भी वही चीज सस्ते में डेवलप करने का ट्राई कर रहा है। गवर्नमेंट कुछ एग्जेम्पशंस दे रहा है, गवर्नमेंट कुछ पीएलआई प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव्स दे रहा है। So that's how the whole market is moving and this is the main characteristic of a modern business environment. समझ में आ गया क्या? लर्न करने की जरूरत है? जरा भी नहीं। लॉजिकली समझ में आ गया? हाँ। एंड ये सब चीजें is influenced by what? They are all influenced by macroeconomic, technological, political and social changes. So बस ये है हमारे मॉडर्न बिजनेस एनवायरनमेंट की कहानी। ये है हमारे मॉडर्न बिजनेस एनवायरनमेंट की कहानी। क्या? Macro economic, technological, political, social, yes, सब जगह पे देयर हैव बीन चेंजेस। आग लगा दिया। चल, so that's how it is. Today's business सबसे important, satisfy the customers through exceptional performance. और कोई ऑप्शन नहीं है। कस्टमर आपके प्रोडक्ट को देखने के बाद बोलना चाहिए वाह यार क्या मस्त चीज है, है ना। रेमेडीज कैसे करोगे? चैप्टर का पहला पार्ट कॉस्ट ऑफ क्वालिटी से, जो आज के सेशन में होगा। चैप्टर का नेक्स्ट पार्ट, चैप्टर का थर्ड पार्ट, बस ये तीन मिला के अपना customer exceptionally satisfied, customer exceptionally satisfied तो बायर्स मार्केट में अपना लेवल अच्छा हो जाएगा।
क्लियर इधर तक सब लोग को एकदम लॉजिकली अब आप लोग आराम से एक बार खुद भी पढ़ लेना, दिमाग में सेट हो जाएगा, बस लर्न वन करने की जरूरत नहीं है। सर MCQ के लिए याद नहीं रहा तो हो जाएगा, don't worry, मैं हूं ना, MCQ साथ साथ में करवाऊंगा बाद में, everything will be sorted, you don't have to worry at all. चीजें समझ में आ रही है कि नहीं? यस सर, एक एक पॉइंट, यस, एक बार अब आप लोग भी गो थ्रू कर लोगे, हो जाएगा। अब आ रहे हैं अपने पहले कॉन्सेप्ट के ऊपर, and that is cost of quality, जो मैं आप लोग को यस बताया था। एंड कॉस्ट ऑफ क्वालिटी बनाने वाले दो महान लोग हैं, Joseph Juran, Joseph Juran and Philip Crosby, जो बोलते हैं क्वालिटी is what, क्या है quality? Quality is equal to conformance to customer specification, satisfy customer expectation and give them value for money. Give them value for money. मतलब पहला, कस्टमर को जो चाहिए वो उसको दो। मेरे कस्टमर को चाहिए कि भाई थ्योरी भी हो जाए सर, क्लास में MCQ भी हो जाए, क्लास में प्रैक्टिकल भी हो जाए, देंगे। सेटिस्फाई कस्टमर एक्सपेक्टेशन। आप कोई मोबाइल लेते हो तो कुछ लोगों के लिए प्रायोरिटी होता है मेरे मोबाइल का बैटरी बहुत बड़ा, ज्यादा लंबा चलना चाहिए। से for example my grandfather wants a long life battery, बार बार चार्ज नहीं करूंगा। फॉर एग्जाम्पल मैं हूं या अपना जनरेशन वाला, अपने को चाहिए बेस्ट कैमरा होना चाहिए, बार बार सब जगह अपन लोग फोटो खींचने वाले हैं। सो कस्टमर एक्सपेक्टेशंस अलग अलग है, सबके एक्सपेक्टेशंस को मैच करना है। For my grandfather battery, for me it is the quality of camera, for my father it could be a different thing. पैसा, then value for money मिलना चाहिए, मतलब मैं जो पैसा दे रहा हूं उसका उतना मुझे वर्थ मिल जाएगा, I am more than happy. Now this is where we have to ensure that quality is being given to the customer. Quality is being given to the customer because अगर आपने ये क्वालिटी नहीं दिया, हेलो, अगर आपने ये क्वालिटी नहीं दिया, then in that case क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? क्या हुआ दो फोक्सवैगन के साथ प्रॉब्लम हो गया ना, recall, remake, reissue, quality check, all of this. या Samsung Note 7, recall, goodwill, reputation, battery issue. समझ में आई बातें एवरीबॉडी? बस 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 यही चीजें हैं। सो, बस तो क्वालिटी होता क्या है? कस्टमर स्पेसिफिकेशन को कंफर्म कर लो, एक्सपेक्टेशन को सेटिस्फाई कर लो, उसको वैल्यू फॉर मनी दे दो, यही अपना बेसिकली क्वालिटी है। कॉस्ट ऑफ परफॉर्मिंग, अगर ये क्वालिटी पे फोकस किया तो आगे जाके प्रॉब्लम नहीं होगा। पढ़ाई पे अभी फोकस किया, एग्जाम के टाइम पे प्रॉब्लम नहीं होगा। Cost of performing activities to check failure in meeting quality specification. दो मिनट रुक जाओ, ये लाइन का मतलब समझ जाएगा। अब इस कॉस्ट ऑफ क्वालिटी में दो चीजें हैं and one of them is cost of control, जिसको प्रिवेंशन एंड अप्रेजल बोला है, एंड दूसरा है cost of failure of control, जिसको internal failure and external failure बोला है।
The best approach will be to calculate COQ as a percentage of total cost. ये क्या है, थोड़ा सा रुक जाओ, बताता हूं मैं, अभी फिलहाल आ जाओ इधर। And that is components of cost of quality. Come up to components of cost of quality. क्या है? पहले कॉस्ट ऑफ गुड क्वालिटी, अच्छी चीजों के ऊपर ध्यान दो, मेंटेनेंस के ऊपर ध्यान दो। अगर संकल्प मेंटेनेंस के ऊपर ध्यान देता आई ट्वेंटी के लिए तो उसका रिपेयर का कॉस्ट ऑटोमेटिकली कम हो जाता, तो उसके रिपेयर का कॉस्ट ऑटोमेटिकली कम हो जाता। तो मेंटेनेंस का कॉस्ट बढ़ा, उसकी वजह से रिपेयर का कॉस्ट कम हुआ, तो कॉस्ट ऑफ गुड क्वालिटी हुआ, जिसकी वजह से कॉस्ट ऑफ पुअर क्वालिटी कम हो गया। Cost of conformance, cost of non conformance, right, done. अब कॉस्ट ऑफ गुड क्वालिटी क्या होता है कि जब मैं प्रोडक्ट को बना रहा हूं, डिजाइन कर रहा हूं, तभी इतनी अच्छी तरह से बनाऊं कि ऑटोमेटिकली मेरा इंटरनल फेलियर हो ही ना, एक्सटर्नल फेलियर हो ही ना। तो इंटरनल फेलियर, एक्सटर्नल फेलियर कब होता है? जब मेरा क्वालिटी पुअर है। तो मेरा क्वालिटी पुअर कब होगा? अगर मैंने प्रिवेंशन अप्रेजल पे ध्यान नहीं दिया। अगर मैंने प्रिवेंशन एंड अप्रेजल अच्छा किया तो automatically poor quality, automatically poor quality कम। समझ में आ गया logic? Great. Cost incurred to avoid poor quality of products and services, minimize number of defects. Yes, yes, yes. So planned and incurred before actual operation. So काम होने के पहले, मतलब अगर मेरे को ये कैलकुलेटर बनाना है तो कैलकुलेटर बनाने के पहले डिजाइनिंग क्या है इसका, जो मैं इसके लिए रॉ मटेरियल यूज करने वाला हूं वो रॉ मटेरियल सही है कि नहीं, सप्लायर आदमी सही है कि नहीं, all of that is your prevention cost associated with design, maintenance of QMS, quality management system. जैसे कि क्वालिटी का प्लानिंग कैसा है, quality engineering, quality design, quality review, quality training, quality supplier evaluation, supplier सही है कि नहीं। अगर ये सब मैंने ध्यान दिया तो मतलब मैं प्रिवेंशन कॉस्ट के ऊपर खर्चा कर रहा हूं जो फोक्सवैगन और सैमसंग ने नहीं किया था। अगर उन्होंने ये quality training, engineering, design, review ये सब के ऊपर खर्चा किया होता तो उनका बैटरी एक्सप्लोड होता ही नहीं, क्योंकि यही लेवल पे उनको पता चल जाता कि देयर इज अ इशू और उसको वो लोग ठीक कर देते। समझ में आ रहा है? सेकेंड, अप्रेजल। अप्रेजल का मतलब क्या होता है? During production. During production, production करता कौन है? मशीनरी। तो अप्रेजल में सबसे इंपॉर्टेंट है कि मेरा मशीनरी सही होना चाहिए। देखो रॉ मटेरियल, डिजाइनिंग, वो सब मैंने प्रिवेंशन लेवल पे अच्छा कर लिया, अब वो रॉ मटेरियल जाएगा मशीन में और मशीन से प्रोडक्शन बाहर निकलेगा। जैसे ही मशीन से प्रोडक्शन बाहर निकला, हेलो, जैसे ही मशीन से प्रोडक्शन बाहर निकला तो वो मशीन के टाइम पे जो प्रोसेसिंग हो रहा है वो टाइम पे मेरा है अप्रेजल कॉस्ट, कि मेरा मशीन बराबर है कि नहीं, मशीन में कोई डिफेक्ट तो नहीं है, मशीन से मैं एक दो सैंपल प्रोडक्ट्स निकाल लूंगा, देख लूंगा कि वो सैंपल प्रोडक्ट्स बराबर है कि नहीं। All of that is my appraisal cost, all of that is my appraisal cost.
समझ में आया? Control process ensuring high quality standards and performance requirements associated with what? With suppliers and customers evaluation of purchase material बराबर है कि नहीं, प्रोसेसेस बराबर है कि नहीं, ensuring that they should be as per specification, जैसे package inspection, equipment testing, product acceptance, ये सारी चीजें आती है मेरी अप्रेजल कॉस्ट में, ये सारी चीजें आती है मेरी अप्रेजल कॉस्ट। ठीक है, समझ में आ गया होगा आप लोगों को अभी तक, क्लियर है, डन है, okay right. So again I am telling you कि इक्विपमेंट सबसे इंपॉर्टेंट है, इक्विपमेंट बराबर है कि नहीं, प्रोडक्ट और प्रोसेस एक्सेप्टेंस मतलब मैंने जो सैंपल प्रोडक्ट निकाला बराबर है, ओके राइट। फील्ड टेस्टिंग मतलब इन जनरल सप्लायर के उधर जाने का, देखने का कि सप्लायर जो प्रोडक्शन करके अपने को रॉ मटेरियल दे रहा है वो बराबर है कि नहीं, all of that is a part of appraisal cost. This is again I am telling you, prevention cost is before, मैं देखो मैंने मेरे, मैंने उसको आइडेंटिफाई करने के लिए कैसे रखा है कि भाई देखो जो प्रिवेंशन कॉस्ट है ना वो बिफोर द प्रोडक्शन अपने को ध्यान देना है, बिफोर द प्रोडक्शन अपने को ध्यान देना है। फिर जो अप्रेजल है ना वो ड्यूरिंग द प्रोडक्शन अपने को ध्यान देना है। फिर बाद में क्या आता है मेरा इंटरनल फेलियर। अब ये इंटरनल फेलियर क्या है और इंटरनल फेलियर, इंटरनल फेलियर क्या है? इंटरनल फेलियर मतलब अब थोड़ा प्रिवेंशन में थोड़ा मिस्टेक हो गया सर, अप्रेजल के टाइम पे मिस्टेक हो गया और इसकी वजह से प्रोडक्ट बन गया, पर 100 में से 10 प्रोडक्ट खराब निकला, बट चलेगा एटलीस्ट सुनो कस्टमर के पास गया उसके पहले पता तो चल गया 100 में से 10 प्रोडक्ट खराब निकला, इंटरनल फेलियर। समझ रहे हो? Before the product leaves the factory for the customer, जो भी पता चला प्रोडक्शन के बाद, but before the product leaves the factory, internal failure. And finally अगर कस्टमर के पास पहुँच गया और कस्टमर ने बोला अरे मेरे को डिफेक्टिव प्रोडक्ट दिया है, एक्सटर्नल फेलियर। समझ में आया? सो, अब यहाँ पे next internal failure after production, ठीक है ना, ये मैं आपको रामबाण दे रहा हूँ, कहीं नहीं मिलने वाला है, ये आपको कहीं पे लिखा हुआ after production but before the product leaves the factory, but before the product leaves the factory. देखो मैं थोड़ा इन डेप्थ करवाऊँगा ताकि आप लोग का यहाँ पे हो जाए यार, फिर बाद में ना आप लोगों को मेरे को नहीं चाहिए कि रिवीजन के लिए बहुत ज्यादा टाइम डालो, इसके लिए मैं थोड़ा घुस के करवाऊँगा बट अच्छा करवाऊँगा, है ना। मतलब अपना प्रिवेंशन अप्रेजल टाइम इतना अच्छा हो कि अपना इंटरनल फेलियर एक्सटर्नल फेलियर ना आए। एक्सटर्नल फेलियर क्या होगा?
अगर कस्टमर ने आपको बताया कि डिफेक्ट है तो गया। सो, अगर कस्टमर लेवल पे डिफेक्ट निकला then sorry boss, it is a external failure. Sorry boss, it is a external failure. अब देखो इंटरनल फेलियर एक बार रीड कर लेते हैं। Incurred to remedy defect discovered before product is delivered to the customer. Catchword देखो, कैचवर्ड देखो, बिफोर प्रोडक्ट और service is delivered to the customer. Cost incurred क्या, to correct deficiencies caused by error in products and inefficiencies in process. मतलब अभी वही है, प्रोसेस में कुछ गलती होगा इसीलिए मेरा 100 में से 10 प्रोडक्ट खराब निकला, चलो इसको ठीक कर दो। जैसे फिर आपको रीवर्क करना पड़ेगा, अब 10 एकदम ही, 10 में से 2 एकदम ही खराब हो गया तो स्क्रैप करना पड़ेगा, कुछ अच्छा है तो रीडिजाइन रीटेस्ट कर दो, बट ये सब करने की वजह से आपका खर्चा तो होगा ना। अब आप मेरा ये एक बटन निकला हुआ है, ठीक है ना, तो ये बटन को जोड़ दिया, तो ये बटन को जोड़ दिया तो मेरे को क्या करना पड़ा, इसके ऊपर रीवर्क करना पड़ा। अब उसके बाद अगर सौ सब के सब बटन खराब है, अब यार इसके ऊपर क्या करूँ, तो इसको तो मैं बेच दूँगा OLX पे स्क्रैप, राइट। अगर लग रहा है कि नहीं यार कुछ चिप हो गया है तो डिजाइनिंग का इशू है तो मैं उसको डिजाइनिंग कर दूँगा। So that basically is your internal failure cost. IFC occurs when product not as per design quality standards. Done? चलो ठीक है, अब आते हैं लास्ट के ऊपर, which is external failure cost. Customer के पास पहुँच गया, then it's the worst thing incurred to correct defects delivered discovered by customers. अब देखो कस्टमर के पास पहुँच गया डिफेक्टिव प्रोडक्ट, इमीडिएटली वो क्या बोलेगा, चलो मेरे को नया प्रोडक्ट बना के दो, तो ये वाला प्रोडक्ट तो मेरा गया। मेंटेनेंस अपना ये वारंटी गारंटी ये सब वर्ड सुना होगा तुम लोग ने, क्यों देते हैं एक्सटर्नल फेलियर कॉस्ट के लिए। Occurs when product or service that fail to reach design quality standards are not detected until after transfer to customer, causing dissatisfaction. मजा नहीं आया, कस्टमर बोलेगा कि कौन। For example warranties, complaints, customer support देना है, लॉस्ट मार्केट शेयर। अब इससे देखो क्या होगा, अगर प्रोडक्ट में इशू हुआ है, अगर प्रोडक्ट में इशू हुआ है, अगर प्रोडक्ट में इशू हुआ है, then in that case people will not refer your product to others, correct? क्योंकि डिफेक्ट है आपके प्रोडक्ट में, आप बोलोगे अरे यार इसका प्रोडक्ट लेना ही मत, ये तो डिफेक्टिव आता है, क्या हो जाएगा उससे, लॉस्ट मार्केट शेयर, लोग आपका नहीं प्रोडक्ट लेंगे तो आपका मार्केट शेयर कम हो जाएगा, वैसा रिटर्न्स आपका खर्चा बढ़ जाएगा, लायबिलिटी आपके लिए बढ़ जाएगी। So that's how it works. So देखो इधर कितनी पते की बात की है, क्या prevention and appraisal cost, higher prevention and appraisal cost is equal to lower defect and lower internal external failure. तो आपको प्रिवेंशन अप्रेजल कॉस्ट के ऊपर फोकस करना है, which is your real cost of quality, ताकि कॉस्ट ऑफ पुअर क्वालिटी कम हो जाए। यहाँ पे लिखा ना, cost of performing activities, prevention appraisal to check failure in meeting quality specifications. समझ में आ रही है अब चीजें कनेक्ट हो रही है? डन। बट कितना मेरे को फोकस करना चाहिए? क्या प्रिवेंशन अप्रेजल के ऊपर मैं 10 लाख, 20 लाख, 50 लाख कितना भी खर्चा कर दूँ? The answer is no. अपने को एक, एक ऑप्टिमम लेवल चाहिए बॉस। थोड़ा इंटरनल एक्सटर्नल फेलियर सह लेंगे, बट प्रिवेंशन एंड अप्रेजल थोड़ा एक्स्ट्रा कर लेंगे। तो एक बैलेंस मेंटेन करना है which is called as optimal cost of quality. And increased expenditure and prevention and appraisal. से फॉर एग्जांपल, मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं आप लोगों के साथ। यहाँ पे मेरा एक प्रोडक्ट है, ठीक है, मेरा एक प्रोडक्ट है, इस प्रोडक्ट के ऊपर मैं, अ, प्रिवेंशन और अप्रेजल खर्चा कर रहा हूं से 2 लाख प्लस 3 लाख, 2 लाख प्लस 3 लाख, इसकी वजह से टोटल मेरा 5 लाख का खर्चा हुआ। अब क्या होगा, मेरा इंटरनल फेलियर और एक्सटर्नल फेलियर क्या हो जाएगा मेरा, इधर 6 लाख और इधर 7 लाख। एग्जाम्पल दे रहा हूं, तो ये हो गया मेरा 13 लाख, तो टोटल 18 लाख हो गया। बोलो यार ये तो बहुत ज्यादा है, तो नेक्स्ट टाइम मैं क्या करूँगा, प्रिवेंशन एंड अप्रेजल पे ज्यादा खर्चा करूँगा। मैं करता हूँ प्रिवेंशन के ऊपर से, अ, 4 लाख का खर्चा, अप्रेजल के ऊपर मैं करता हूँ से, अ, 5 लाख का खर्चा, तो टोटल 9 लाख का इधर खर्चा हुआ, जिसकी वजह से मेरा इंटरनल एंड एक्सटर्नल फेलियर खर्चा कम हो जाएगा। कितना अभी मेरा इंटरनल फेलियर हो गया 1 लाख रुपया और मेरा एक्सटर्नल फेलियर हो गया 1.5 लाख रुपीस। तो अभी मेरा टोटल कितना, ये 9 लाख, ये 2.5 लाख, हाश चलो इधर मेरा अभी टोटल 11.5 लाख का ही खर्चा हो रहा है, जो अदरवाइज मेरा था 18 लाख का। क्यों? क्योंकि अब मैंने प्रिवेंशन एंड अप्रेजल के ऊपर फोकस किया, अब मैंने प्रिवेंशन एंड अप्रेजल के ऊपर फोकस किया। समझ में आई बात आपको बेटा? बेटा समझ में आई आपको बात? क्या बात समझ में आई आपको? करें के प्रिवेंट, तो क्या लेवल है ये, कितना प्रिवेंशन एंड अप्रेजल पे करता जाऊँ, right, that is called as optimal cost of quality. तो यहाँ पे एक देखो डायग्राम बनाया है एंड उस डायग्राम के हिसाब से वो लोग क्या बोलते हैं कि भाई देखो मैं आपको बता देता हूँ एक बार डायग्रामेटिकली यहाँ पे कि अभी, अ, से this is your defects and this is your cost, ठीक है। अगर आपने प्रिवेंशन एंड अप्रेजल के ऊपर ज्यादा खर्चा किया तो आपका डिफेक्ट कम हो जाएगा, बराबर है। और अगर आपने प्रिवेंशन एंड अप्रेजल के ऊपर कम खर्चा किया तो आपका डिफेक्ट्स बढ़ जाएगा। ये देखो मेरा ब्लैक लाइन देखो, बराबर है। सो इसका मतलब क्या है, प्रिवेंशन एंड अप्रेजल के ऊपर ज्यादा खर्चा तो मेरा ये कम, एंड, एंड मेरा रेड लाइन, अगर प्रिवेंशन एंड अप्रेजल के ऊपर कम खर्चा किया, हेलो, प्रिवेंशन एंड अप्रेजल के ऊपर कम खर्चा किया तो मेरा इंटरनल एक्सटर्नल बढ़ जाएगा। ये प्रिवेंशन एंड अप्रेजल के ऊपर एक्स्ट्रा खर्चा किया तो इंटरनल एंड एक्सटर्नल फेलियर बढ़ जाएगा, एंड वाइस वर्सा, इधर मैंने अगर प्रिवेंशन एंड अप्रेजल पे किया तो मेरा इंटरनल एंड एक्सटर्नल कम हो जाएगा। अब ये दिख रहा है आपको लेवल, बस this is called as optimal cost of quality. इतना खर्चा करो, ये लेवल पे जितना आता है ना उतना आप लोग प्रिवेंशन अप्रेजल पे करो, उसके बाद भी थोड़ा बहुत इंटरनल एक्सटर्नल पे होगा, but that is manageable, that is manageable, got it. अब से फॉर एग्जांपल मैं बुक्स बना रहा हूं, अब मेरे हजार बुक्स में से दस बुक खराब निकलता है, एग्जांपल दे रहा हूं, हजार बुक्स में से दस बुक खराब निकलता है, वो जो दस बुक मेरे को दे रहा है, obviously that person is not happy, वो मेरे को बोलेगा अरे यार सर क्या आपका दस बुक खराब निकला। अब मैं बोलता हूं नहीं, मेरे को हजार का हजार बुक अच्छा चाहिए। अब अगर मेरे को हजार का हजार बुक अच्छा चाहिए देन इन दैट केस मेरे को बहुत हाई लेवल का पब्लिशर के पास जाना पड़ेगा, जिसके वजह से मेरा कॉस्ट इतना ज्यादा बढ़ जाएगा कि मुझे उससे अच्छा लगेगा कि चलिए दस बुक खराब गया मैं इनको वापस भेज दूंगा, वो परवड़े, वो मेरे को उतना चलेगा, उतना मेरे को मैनेजेबल है। So this is a optimum level. थोड़ा प्रिवेंशन अप्रेजल पे ज्यादा, थोड़ा इंटरनल एक्सटर्नल कम, and that is how this whole system works. An increased expenditure in prevention is likely to result in substantial reduction in failure. This trade-off is called as operating optimum level, called as optimal cost of quality, called as optimal cost of quality. ठीक है, और फिर उन्होंने बोला एक इन जनरल कि we should know that calculate COQ as a percentage of total cost. So से आपका, जैसे मैंने यहाँ पे बोला था कि प्रिवेंशन कॉस्ट है आपका से फाइव लाख, अप्रेजल कॉस्ट है आपका से सेवन लाख, इसकी वजह से से इंटरनल फेलियर कॉस्ट आया है आपका से थ्री लाख एंड से एक्सटर्नल फेलियर कॉस्ट आया है आपका दो लाख। अब आप क्या करोगे, आप टोटल कर लोगे, सो सात पांच बारह तीन पंद्रह दो सत्रह, तो इधर मेरा आया है टोटल सत्रह लाख, सत्रह पे खतरा। इन शॉर्ट मैं भी देख रहा हूं कि मैंने अप्रेजल पे कितना खर्चा किया, तो five divide by seventeen, so मैं बोलूंगा ट्वेंटी नाइन परसेंट मेरा अप्रेजल पे खर्चा हुआ, सॉरी प्रिवेंशन पे खर्चा हुआ। कैसे, पांच लाख डिवाइड बाय सत्रह लाख, फिर, अ, प्रिवेंशन पे कितना हुआ, सात डिवाइड बाय सत्रह, तो मैं इधर देखता हूँ फोर्टी वन परसेंट मेरा इस पे। सो टोटल फोर्टी प्लस ट्वेंटी सिक्सटी, तो कैन आई से सेवेंटी परसेंट मैं कॉस्ट ऑफ गुड क्वालिटी पे खर्चा कर रहा हूं। चलो अच्छी बात है, मतलब गुड क्वालिटी के ऊपर मैं ज्यादा ध्यान दे रहा हूं। बट यही अगर मेरा ये वाला एग्जांपल मैं देखूं तो फाइव डिवाइड बाय एटीन, ये देखो ना, ये इधर फाइव डिवाइड बाय एटीन, तो फाइव डिवाइड बाय एटीन मैं करता हूं तो खाली ट्वेंटी एट परसेंट आता है, मतलब ट्वेंटी एट परसेंट ही मैं प्रोडक्ट के अच्छे क्वालिटी के ऊपर खर्चा कर रहा हूं, जिसकी वजह से मेरा हो क्या रहा है सिक्सटी टू परसेंट मेरा खराब हो रहा है।
62 भी नहीं, 72% मेरा खराब हो रहा है। तो इससे मुझे एक आइडिया आ गया कि बॉस ये मेरे को बढ़ाना पड़ेगा ताकि ये कम होगा। फिर नेक्स्ट टाइम मैंने बढ़ाया मेरे प्रिवेंशन एंड अप्रेजल को, automatically internal external as a percentage कम हो गया। That is called as a cost of quality percent. The best approach will be to calculate COQ as a percentage of total cost which comprise of COQ across projects और कंपनी। सो इससे अपने को आइडिया आ गया। क्लियर एवरीबॉडी कि कितना परसेंटेज अपना प्रिवेंशन अप्रेजल में जा रहा है एंड कितना इंटरनल एक्सटर्नल में जा रहा है। So this is about your cost of quality. बस अब एक लास्ट चीज है, ये अपन लोग डिस्कस कर लेते हैं और फिर कुछ सम्स एंड MCQ करेंगे ताकि अपना ये first concept, uh, cost of quality आज कंप्लीट। कल जब अपन स्टार्ट करेंगे we'll start with total quality management. So now we are starting with views regarding the cost of quality. अच्छा मैं एक चीज बता दूं कि, uh, सीक्वेंस मेरा ही फॉलो करना, जब आप मेन एग्जाम देने जाओगे और कुछ रिवीजन करना हो, सीक्वेंस मेरा ही आपको फॉलो करना है। So please ensure that you are doing that. So views regarding the cost of quality, views regarding the cost of quality. आओ देखते हैं। Higher quality higher cost, uh, 90% yes, क्योंकि देखो अगर आपको क्वालिटी अच्छा देना है तो आपको testing, audit, quality engineering, quality testing, supplier evaluation, better quality of machine, ये सब करना पड़ेगा। This all comes with a cost. So अगर उसकी वजह से वो क्वालिटी मेंटेन करने की वजह से मेरा फिर ये सब खर्चे मेरे को करने पड़ेंगे तो मेरा क्वालिटी का कॉस्ट बढ़ेगा। That's what they mean. Second, the resultant savings are greater than cost of improving quality. मतलब कि अगर यहाँ पे मेरा एग्जांपल से ही मैं आप लोगों को समझा देता हूं कि देखो यहाँ पे पहले मैंने 5 लाख का खर्चा किया प्रिवेंशन अप्रेजल पे, बट ये कॉस्ट ऑफ गुड क्वालिटी है। अब इसकी वजह से इंटरनल फेलियर एक्सटर्नल फेलियर हुआ, इसको इंप्रूव करने के लिए मुझे 13 लाख रुपए खर्चा करना पड़ा। तो यहाँ पे वही वो लोग बोल रहे हैं कि cost of improving is more than जो यहाँ पे मैं कॉस्ट बचाने की कोशिश करने को गया। सो मैं कुछ कॉस्ट बचाने के चक्कर में मैंने क्या किया, मैंने कम prevention and appraisal cost incur किया, बट मतलब नहीं है। एंड थर्ड पॉइंट देखते हैं, quality cost are those incurred in excess of those that would have been incurred if product was built और the service perform exactly right the first time. Hi fi है, बता दो मतलब कि अगर आपने फर्स्ट टाइम ही अच्छा prevention and appraisal cost incur करके अच्छा प्रोडक्ट बना दिया होता तो आपका जो एक्सेस कॉस्ट अभी इंटरनल एक्सटर्नल फेलियर को ठीक करने में जा रहा है ना, वो बच जाता। जो स्क्रैप है आपका, रीवर्क है, वो सब कम हो जाता, बच जाता। That is what quality cost is all about. So these are the three views regarding the cost of quality. फिर बाद में कुछ मॉडल्स बने, एक है पीएएफ मॉडल जो अपन लोग कर ही रहे, प्रिवेंशन अप्रेजल फेलियर मॉडल। ये प्रिवेंशन अप्रेजल का एक सिस्टम है, prevention appraisal failure model can come in MCQ.
Most widely accepted method for measuring and classifying quality cost, तो these are the five steps to be followed. अब से फॉर एग्जांपल आपके कोई पापा का प्रोडक्शन का काम है, मैन्युफैक्चरिंग का काम है, और आपको आज रियलाइज हो रहा है कि यार यस मेरे को लग रहा है कि पैफ मॉडल, मतलब ये क्वालिटी कॉस्ट का मॉडल बहुत अच्छा है सर, मैं मेरी कंपनी के लिए पैफ मॉडल यूज करना चाहता हूँ, प्रिवेंशन, अप्रेजल एंड फेलियर। तो आप अगर वो अप्लाई करना चाहते हैं, ये रहे आपके पांच स्टेप्स। पहला, gather some basic information about the number of failures in the system, about the number of failures in the system. So देखना पड़ेगा आपको कि सिस्टम में कितने फेलियर्स हैं, पहले तो वो तो पता तो चले कितना गड़बड़ हो रहा है। ये अपने एग्जाम के जैसा है, देखो कि अगर आप क्लियर नहीं हो पाए तो what is the reason कि आपको कम मार्क्स आए। तो बिजनेस है, से फॉर एग्जांपल आपने ये प्रोड्यूस किया, आपके पापा के फैक्ट्री में हो रहा है ये प्रोड्यूस, अब आपने देखा कि यार मेरे को कॉस्ट ऑफ क्वालिटी इंप्लीमेंट करना है, तो पहले मैं देखूंगा कितने फेलियर्स हो रहे हैं, तो मेरे को पता चलेगा ना प्रिवेंशन अप्रेजल पे कितना खर्चा करना है। Apply some assumptions to that data in order to quantify the data. तो फिर क्वांटिफाई करना है अपने को डेटा को, उसको भी मैं हाईलाइट कर लेता हूँ। Quantify the data, chart the data based on four elements listed above and study it. कितना प्रिवेंशन है करंटली, अभी या ऐसा कुछ बना लो, ऐसा कुछ परसेंटेज चार्ट बना लो, प्रिवेंशन पे कितना परसेंट जा रहा है, अप्रेजल पे कितना परसेंट जा रहा है, इंटरनल फेलियर पे, एक्सटर्नल फेलियर पे कितना परसेंट जा रहा है, all of that. Allocate the resources to combat the weak spots. So अब समझ में आ गया है, चलो अब अपन लोग उसको इंप्रूव करना चालू करेंगे बाय गिविंग रिसोर्सेज। के पास ये चीज को इंप्रूव करनी है तो ये रिसोर्स बदलना पड़ेगा, and do this study on a regular basis and evaluate the performance. तो ये जो येलो में पड़ा है वो कैच वर्ड्स है, ध्यान में रखना है। PAF model, prevention, appraisal, failure. पहले देखो कितने फेलियर्स है, उसको क्वांटिफाई करो, डेटा को चार पार्ट में डिवाइड कर दो, क्या prevention, appraisal, internal failure, external failure. अब ये सब हो गया, अब एलोकेशन, रिसोर्सेज एलोकेट करो to ensure that things are on the right track, and फिर रेगुलर बेसिस पे उसको इवैल्यूएट करो अपने परफॉर्मेंस को to give you the best in quality. And बस इसी से connected the last thing for today's session in terms of theory is the iceberg model. Many of the cost quality are hidden, thus making it difficult to identify by formal measurement systems. अब ये आइसबर्ग मॉडल है, आने का चांसेस कम है बिकॉज इसका कुछ थियरी नहीं है, खाली डायग्राम दे दिया। ये अपने ये अपने जैसा है, अपने सीए के रिजल्ट्स के जैसा है। आज आप सीए की पढ़ाई के लिए अपना पार्टी टाइम सेक्रीफाइस कर रहे हो, अपना नींद स्लीप सेक्रीफाइस कर रहे हो, you are going through anxiety, depression, you are working hard day in out, day in day out, आपका आर्टिकलशिप चालू है, क्लासेस चालू है, खुद का सेल्फ स्टडी है, सो मच ऑफ टेंशन, चीजें याद रह रही है नहीं रह रही है, and so on and so forth. बराबर है। रिजल्ट के एक दिन पहले तक किसी को नहीं पता है कि आपने कितनी मेहनत की है।
जिस दिन रिजल्ट आएगा और आपके नाम के आगे लग जाएगा pass, you are a chartered accountant, सुनने में कितना अच्छा लग रहा है ना, pass, you are a chartered accountant, उस दिन दुनिया बोलेगी अरे यार क्या नसीब वाला है, अरे यार क्या नसीब वाला है। पर उनको नहीं पता ये नसीब वाले के पीछे कितना मेहनत है, उनको नहीं पता कि ये नसीब वाले के पीछे कितना मेहनत है। बराबर है कि नहीं? राइट? एंड एक्चुअली ऐसा होता है, रियल लाइफ बोल रहा हूं, मेरे साथ भी हुआ है। मतलब से फॉर एग्जांपल मेरा रिजल्ट आया फिफ्टींथ जैन को, फोर्टींथ जैन तक मुझे पता था मैंने क्या किया है, मेहनत क्या नहीं किया है, कितना पापड़ बेले इस, इस डिग्री के लिए, ठीक है। फिफ्टीन जैन को result, overnight I am a star, overnight I am a chartered accountant. दुनिया के लिए क्या है, अरे कितना जल्दी हो गया ये, अरे जल्दी नहीं हुआ है, पांच साल मुझे पता है दिमाग का मेरा क्या शॉर्ट हुआ है, राइट। बस ऐसा ही कुछ है आइसबर्ग मॉडल। आइसबर्ग मॉडल मतलब आइसबर्ग मॉडल का मतलब क्या है, बाहर दिख रहा है इतना सही है पर अंदर बहुत डीप होता है वो आइसबर्ग। सो आपको दिखता कल ये कुछ चीजें है कि रिजेक्ट्स है, टेस्टिंग कॉस्ट दिख गया, रिवर्क दिख गया, रिकॉल्स जो अपन लोग ने बार बार पढ़ा, कस्टमर रिटर्न्स, इंटरनल फेलियर वाला सब, इंस्पेक्शन कॉस्ट वेस्ट, बट उसके पीछे ये अब अगर मेरे को रिवर्क कराना है तो उसके लिए एक्सेसिव ओवर टाइम कराना पड़ेगा, बराबर है, प्र-, कुछ प्राइसिंग या बिलिंग एरर्स हो सकते हैं, employ may get, employee may not feel good, right, late paper work, incorrect sales order, कुछ भी हो सकता है जिसकी वजह से ये सब मेरे इश्यूज आ जाए। डिससेटिस्फाइड कस्टमर है, कंप्लेन को प्रॉपरली हैंडल नहीं किया, फेल्ड प्रोडक्ट, प्रोडक्ट अच्छी तरह से नहीं निकला मेरा, प्लानिंग डिलेज, एक्सेस नहीं, एक्सेस इन्वेंट्री है, एक्सेसिव फील्ड सर्विस एक्सपेंसेस है, ये सब are a part of cost of quality, cost of failure of quality, excessive overtime, कभी एम्प्लॉय टर्नओवर, एम्प्लॉय छोड़ के चले गया, वो हो गया इशू, प्राइसिंग एरर है, बिलिंग एरर्स हो गया, प्लानिंग में कोई डिले हो गया, could be anything, you know, IT system cost, dissatisfied customer है, कंप्लेन, फे प्रोडक्ट अच्छी तरह से नहीं निकला, could be anything, could be anything. All of this together is your iceberg model. बाहर दिखता खाली minority, only a minority of the cost of poor and good quality are obvious, appear above the surface of water, but ये सबको भी उतना ही ध्यान से कम करना है। Reduction of cost under water also has a huge scope, क्योंकि अगर मैंने ये कम किया जो अंडर वाटर है तो ऑटोमेटिकली चीजें सही हो जाएगी। If you identify and improve the cost, cost of doing business will significantly reduce. समझ में आई बातें एवरीबॉडी?
चलो भाई, तो अपना फेज आज का जो कंप्लीट करना था वो हो गया थ्योरी वाला, प्रैक्टिकल बाकी है बॉस और MCQ भी बाकी है बॉस, थोड़ा ही टाइम लगेगा उसको, बट कर लेते हैं उसको भी, ठीक है। चलो done. So this is your कौन सा मॉडल, आइसबर्ग मॉडल, ठीक है। मैं तुम लोग को ये देखो, मैंने बोला था ना तुम लोग को, मैं एक बार तुम लोग को ये भी करवा दूंगा, आइडिया दे दूंगा कि मॉड्यूल में क्या है तुम्हारा। ये देखो Modern Business Environment, price, response time, quality, performance. इन्होंने तो इतना ही दिया है, इन्होंने तो खाली इतना ही दिया है कि क्या होता है ट्रेडिशनली। मैंने तो करंट सिस्टम भी इन्वॉल्व कर लिया कि करंट सिस्टम में क्या है। ये देखो usually determined by cost plus approach, मैंने बता दिया आज की तारीख में कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग होता है। Response time determined by supply, मैंने आपको ये भी बता दिया आज की तारीख में जेआईटी होता है। मुझे पता है आप पूछेंगे सर ये तो ट्रेडिशनल हुआ, तो आज के, आज का क्या सिस्टम चल रहा है, तो बता दिया आपको। Quality determined by service provider, अब exceeds expectation by the customer, so all of that is here. Uh, from sellers market to buyers market, तो देखो इधर क्या क्या सीन हो रहा है। हम्म, ग्लोबलाइजेशन, कॉम्पिट, ये सब चीजें जो अपनी जो डिस्कस हुई चुकी है। फिर cost of quality, Joseph Juran, Philip Crosby, views regarding the cost of quality, higher quality, resultant savings, ये सब चीजें अपनी हो गई। Components, cost of good quality, cost of poor quality, prevention, appraisal, internal failure, external failure, सब आप लोगों को एक्सप्लेन कर चुका हूं मैं with examples. So module by default I am covering everything, right. अब ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, वो अभी अपन लोग करने वाले, don't worry. Optimal cost of quality आ गया आपका, स्टेप्स ऑफ पैफ मॉडल, ये देखो स्टेप्स ऑफ पैफ मॉडल आ गया आपका, कंक्लूजन आइसबर्ग मॉडल आ गया, डन। अब कल स्टार्ट होगा आपका टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, वो कल स्टार्ट होगा। So theory I hope we are sorted. In short आपको मॉड्यूल की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये मैं आप लोग को अश्योर कर सकता हूं। चलो अब मेरा थ्योरी डन, अब मैं आ जाता हूं अपने प्रैक्टिकल क्यू एंड ए के ऊपर। सो स्टार्ट करेंगे अपन लोग। Question number 1 from your practical version of the book. कौन सा क्वेश्चन नंबर 1? एवरी कौन everybody please open the book, practical वाला बुक ओपन कर दो एंड, uh, उसमें से करेंगे अभी अपन स्टार्ट। ये रहा, राइट। तो फर्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं अपन लोग। और मैंने तुम लोगों को ना लास्ट इंट्रोडक्शन लेक्चर में बताया था कि क्यों प्रैक्टिकल क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम में प्रैक्टिकल क्वेश्चन देगा और सीधा MCQ दे देगा, सीधा MCQ दे देगा वो। So practical questions are very important.
Live Well Limited is a manufacturing company that produces a wide range of consumer products for home consumption. Among other popular products are its energy efficient and environment friendly LED lamps. Company has quality control department that monitors the quality production. As per the recent cost of quality report, current rejection rate for lamps is 5% of units input. 5000 units of input go through the process each day. Each unit that is rejected results into a loss of 200 to the company. कितना रिजेक्शन होता है? पाँच हजार का पाँच परसेंट। उसकी वजह से क्या लॉस हो रहा है? दो सौ रुपया per unit. Quality control department has proposed few damages, few changes to the inspection process that would enable detection of defects. अब इससे मुझे मेरा डिफेक्ट्स पता चल जाता है, पर उसके लिए मैंने क्या किया है, क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट पे फोकस किया है। उन्होंने जो प्रपोज किया है चेंजेस वो मैंने फोकस किया है। This would reduce the overall rejection from 5% to 3%। अब सुनो ध्यान से समझना, the improved inspection would cost the company 15,000। अभी मेरा क्या हो रहा है, 5000 यूनिट बना रहा हूँ, ध्यान से समझना, ऑलमोस्ट आंसर आ जाएगा अभी अपना। 5000 यूनिट बना रहा हूं, उसमें से 5% खराब जा रहा है, सो 5000 का 5% 250। एक यूनिट को ठीक करने के लिए मेरे को 200 रुपया लग रहा है, तो 250 इंटू 200, जस्ट एक एग्जांपल लेते हैं भाई, 5000 इंटू 5% 250 इंटू ठीक करने के लिए मेरा खर्चा हो रहा है कितना, 50,000 रुपए का। अब वो लोग क्या बोल रहे हैं कि आप 15,000 रुपए का खर्चा करो, हेलो, आप 15,000 रुपए का खर्चा करो, इसकी वजह से एटलीस्ट आपका 5% ना होके 3% ही खराब जाएगा, आपका 5% ना होके 3% ही खराब जाएगा, तो एटलीस्ट मेरा 2% तो सेव हुआ, 2% तो सेव हुआ। मतलब, मतलब ध्यान से देखना, 5000 यूनिट पहले 5% खराब होता था, अभी भी खराब हो रहा है पर अभी 3% खराब होगा, तो 2% मेरा बच गया। ये जो 2% बच गया तो 100 यूनिट कम खराब होगा, 100 यूनिट के ऊपर 200 रुपए का जो खर्चा लगता है वो बच गया, तो 100 इंटू 200, 20,000 का मेरा कॉस्ट सेव। बट ये सेव करने के लिए मुझे 15,000 का खर्चा करना पड़ा। Cost benefit analysis, benefit 20,000, cost 15,000, at least 5,000 रुपए का तो फायदा हुआ। तो क्या मुझे ये करना चाहिए, क्या मुझे ये प्रपोजल एक्सेप्ट करना चाहिए, is it beneficial to the company? And your answer is yes. Logically समझाया है, अब इसको 2 मिनट में सॉल्व भी कर लेते हैं। डाउट हो तो पूछ लेना। देखो मेरे पास टाइम का शॉर्टेज है, तुम लोग के पास, तुम लोग बहुत अपने को तो कंप्लीट करना है, ट्राई करना है कि भाई 100 आवर्स में एकदम मस्त में, में कंप्लीट हो जाए। सो इसके लिए फोकस पूरा तुम लोग का मेरे को चाहिए रहेगा। समझ में आ रहा है तुम लोगों को? अब देखो, अगर मेरा ये नॉर्मल बैच होता जैसे पहले एससीएमपी था तो मैं पूरा सिस्टमेटिकली सॉल्व करवाता एक एक वर्ड के साथ, क्योंकि अपने को प्रेजेंटेशन देना एग्जाम में। यहाँ पे MCQ है तो वो अपने पास एडवांटेज है, we can solve it faster. अपने पास एडवांटेज है, we can solve it faster. क्या बोलेंगे अपन लोग कि भाई देखो करंट सिस्टम, क्या बोलेंगे अपन लोग, करंट सिस्टम, हम्म, क्या है करंट सिस्टम? सो मैं बोलेगा भाई मेरा करंट सिस्टम में दो चीज है, मेरा करंट सिस्टम में दो चीज है, सॉरी किधर गया, हाँ ये रहा। मेरा करंट सिस्टम में क्या है कि भाई 5000 यूनिट्स मैं डालता हूं, उसमें से 5% डिफेक्ट जाता है। सो 5000 इंटू 5% 250 यूनिट्स का मेरा डिफेक्ट, 250 यूनिट्स का मेरा डिफेक्ट। इसको ठीक करने के लिए 200 पर यूनिट मतलब 50,000 का खर्चा हो रहा है मेरा, बराबर है। अब न्यू सिस्टम में क्या हो रहा है चीज देखो, न्यू सिस्टम में क्या हो रहा है ध्यान से समझना। अभी भी मेरा 3% खराब हो रहा है, 3% अभी भी मेरा डिफेक्ट निकल रहा है, but at least 2% save भी तो हो रहा है। सो 5000 units into 2% is equal to 100 units saved into rupees 200 per unit मेरा सेव, तो सेविंग्स रुपीज 20,000, बराबर है। एंड सामने 20,000 का मेरा सेविंग्स हुआ, सामने मेरे को कॉस्ट कितना खर्चा करना पड़ रहा है, 15,000 का, 15,000 का। सो टोटल नेट बेनिफिट कितना आया मेरा, net benefit 20,000 minus 15,000 equal to 5,000। समझ गए क्या ये बेनिफिट फायदे का है मेरे लिए? यस, तो I will go ahead with it. Question आपको क्या पूछेगा कि ये सिस्टम की वजह से आपको कितना फायदा हुआ, और एग्जांपल में देगा 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, अपने को पता चल गया इट इज 5,000। फटाफट वे में कैलकुलेट कर लिया। कभी कोई डाउट आए, हो सकता है अभी आपको डाउट आया अगर, तो आपको खाली मेरे को व्हाट्सएप करना है ये नंबर पे जो मैं आपको पहले ही दे चुका हूं। अगर मैंने रिप्लाई नहीं किया तो मुझे वापस रिमाइंडर 1 2 20 कितना भी दे दो चलेगा, क्योंकि Lectures में बिजी रहता है, SCMP AFM ये दोनों Lectures मेरे बिजी रहता हूँ इसमें, तो कई बार रिप्लाई नहीं कर पाता, but I make it a point that I will eventually reply, don't worry, ठीक है, डन। सो ये मेरा हो गया first part of the question, ये मेरा हो गया first part of the question. Second part के ऊपर चलेंगे अपन लोग, आओ। सो ये तुम लोगों को देखना है, देख लो ना, तुम लोग के लिए ये भाई मॉड्यूल का एक्सप्लेनेशन दे दिया, क्योंकि STUDENT लोगों को चाहिए सर मॉड्यूल मॉड्यूल मॉड्यूल, लो भाई मॉड्यूल का भी एक्सप्लेनेशन यहाँ पे है, तो आपको टेंशन नहीं है। और मैंने मेरी तरफ से एसके स्टाइल में, इजी वे में, क्विक वे में तो तुम लोगों को करवा ही दिया है। सेकेंड, Second point, again very interesting, analyze after the implementation, analyze the maximum rejection rate beyond which the proposal ceases to be beneficial. मतलब in short, in short, in short, अगर आपका यहाँ पे देखो पंद्रह हजार का खर्चा हो रहा है, ठीक है, और आपको बीस हजार का फायदा हुआ, तो आपने बोला हम एक्सेप्ट करेंगे। कौन से लेवल के बियॉन्ड आप एक्सेप्ट नहीं करेंगे? मतलब अगर पंद्रह हजार का कॉस्ट लगा और फायदा फोर्टीन थाउजेंड का ही हुआ, तो क्या आप ये प्रपोजल एक्सेप्ट करोगे क्या? नहीं। समझो पंद्रह हजार का कॉस्ट लगा, फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का खर्चा हुआ, तो आप एक्सेप्ट करेंगे क्या? नहीं। पंद्रह हजार का खर्चा हुआ, पंद्रह हजार एक रुपए का फायदा हुआ, एक्सेप्ट करेंगे क्या? यस, एक रुपए का तो फायदा हुआ, समझे? तो क्या लेवल के बाद आप एक्सेप्ट करना बंद कर देंगे? तो मैं बोलूँगा पंद्रह हजार टू पंद्रह हजार तक मैं एक्सेप्ट कर लूँगा, बट उसके बियॉन्ड तो एक्सेप्ट नहीं करूँगा। तो पंद्रह हजार तक का एक्सेप्टेंस लेवल है, बराबर है। सो इधर अपन लोग बोलेंगे गाइस, इधर अपन लोग बोलेंगे कि cost is equal to rupees fifteen thousand, बराबर है। सेविंग्स पर यूनिट कितना है मेरा, एक यूनिट के ऊपर कितना मैं सेव कर रहा हूं, दो सौ रुपया पर यूनिट सेव कर रहा हूं ना, मतलब जितना भी मैं, या देखो यहाँ पे देखो टू परसेंट मैंने सेव किया, अभी पहले थ्री परसेंट डिफेक्ट था, फाइव में से तीन तो अभी भी है, तो टू परसेंट सेव किया, तो सौ यूनिट को मैंने सेव किया है ना, हर यूनिट पे दो सौ रुपया बच रहा है मेरा, तो टू हंड्रेड पर यूनिट का मेरा सेविंग है। कितना यूनिट्स तक का saving is justified with the cost, मतलब, मतलब, मतलब कब मेरा savings is equal to cost होगा, मतलब मेरा पंद्रह हजार का सेविंग और पंद्रह हजार का कॉस्ट, ये लेवल तक मैं एक्सेप्ट करूँगा। इससे अगर कम सेविंग हुआ ना तो एक्सेप्ट मैं नहीं करूँगा, तो मैं बोल दूँगा यार चल हट, तो फिर बाद में I will not accept. अगर मेरा इसके कम हुआ then I will not accept. Are we clear everybody? So savings is equal to cost मेरा क्या लेवल पे आने वाला है? Savings is equal to cost मेरा क्या लेवल पे आने वाला है? Is now what I have to see. मेरे को सेविंग हो रहा है दो सौ रुपया, तो let x units into two hundred per unit is equal to fifteen thousand. Therefore can I say fifteen thousand divide by two hundred, can I say seventy five units तक लग रहा है कि हाँ भाई चलेगा। अपना तो यहाँ पे हंड्रेड यूनिट्स का सेविंग हुआ ना, अपना तो यहाँ पे हंड्रेड यूनिट्स का सेविंग हुआ, तो अपने को तो एक्सेप्ट करना ही था। तो सेवेंटी फाइव यूनिट से कम अगर मेरा, अ, सेविंग्स हो रहा है तो I will not accept. समझ में आया? सेवेंटी फाइव यूनिट्स पे मेरा फिफ्टीन थाउजेंड का सेविंग्स हो रहा है, करेक्ट। सो अब टोटल कितने यूनिट्स है मेरे पास?
5000 यूनिट्स है, ठीक है। अच्छा, मुझे कितने यूनिट्स का सेविंग हो रहा है? 75 यूनिट्स का सेविंग हो रहा है। तो कहना है इससे 1.5% का मेरा जितना सेविंग हुआ तब तक मैं चलूँगा। मतलब लास्ट टाइम अगर तुम लोग देखोगे ना तो 2% का सेविंग था, तो 1.5% से तो ज्यादा ही है। अगर if, if savings is less than 1.5% then I will not accept, then I will not accept. If savings is, is less than 1.5% then I will not accept. समझ गए? अरे बोलो यार, यस सर, यस सर। अगर देखो ना, चलो 1.4% का सेविंग्स हुआ तो क्या होगा, देखो 5000 into 1.4%, so 5000 into 1.4%, sir 70 unit save हुआ, into 200 per unit, sir rupees 14,000 का सेविंग। एक्सेप्ट करोगे क्या? नहीं, क्योंकि मेरा तो कॉस्ट ही 15,000 जा रहा है। I will not accept, ना ना ना, समझे? तो if savings is less than 5% then I will not accept, वही पूछ रहा है वो। Maximum rejection rate beyond which the proposal ceases to be beneficial, 1.5%, इसके अगर कम गया not acceptable. समझ में आया? नहीं आया हो तो डाउट पूछ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये देखो इधर सेम उन्होंने भी सॉल्व किया है थोड़ा डिटेल्ड वे में। अगर आपका मेरे नॉर्मल होता है सीएमपी 100 मार्क्स जैसा अपना टिपिकल एग्जाम है तो मैं भी आपको ऐसे सॉल्व करके आता हूँ। अभी अपने को MCQ के हिसाब से we got the answer, we got it, we understood it, we can read it, कोई डाउट हुआ तो डिटेल एक्सप्लेनेशन भी है, done. Beyond 3.5% rejection rate proposal will result in savings to the cost, ठीक है ना, तो उसके बाद अपने को बेनिफिट होगा। सो 1.5% का बेसिकली इंप्रूवमेंट का स्कोप है। इंप्रूवमेंट 1.5% से कम हुआ तो नहीं हम करेंगे एक्सेप्ट उसको। क्लियर? अच्छा एवरीबॉडी बोलो, done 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 done. Next question के ऊपर चलते हैं, question number 2। JK Limited produces and sells a single product. Presently, the company is having its quality control systems in a small way at an ex-, annual external failure and internal failure of four lakh fifty thousand and eight lakh fifty thousand respectively. जल्दी जल्दी write down, write down, write down, write down. अब अपन लोग हैं क्वेश्चन नंबर 2 के ऊपर, राइट? सो क्वेश्चन नंबर 2 क्या बोलता है कि अभी वो लोग का internal failure cost and external failure cost कितना है? सो इट इज 440, सॉरी उल्टा 850 एंड 440, एक्सटर्नल इज 440, हाँ एट लाख फिफ्टी, फोर लाख फोर्टी, मतलब कितना हुआ 12,90,000।
As the company is not able to ensure supply of good quality products up to the expectation of its customers and wants to manage competition to retain market share, they consider an uh, uh, alternate quality control system. It is expected that the implementation of system will lead to a prevention cost of 560 and appraisal cost of 70. अब ये लोग कुछ नया लाने की कोशिश कर रहे हैं, वो लोग बोल रहे हैं प्रिवेंशन करेंगे हम, प्रिवेंशन करेंगे हम, अप्रेजल करेंगे हम, कितना प्रिवेंशन करेंगे 560, अप्रेजल करेंगे 70, सो 560 70 तो अपने को मिल जाएगा 630। बट फिर भी ऐसा नहीं है कि इंटरनल फेलियर एक्सटर्नल फेलियर हट ही जाएगा, अभी भी होगा बट थोड़ा कम होगा। Will reduce by, अब बहुत अच्छा पॉइंट है ये, मेरे से, मेरे को अभी भी याद है, मैं लाइफ में जब फर्स्ट टाइम ये सम सॉल्व किया था ना, सम बहुत सिंपल है बट मेरे से एक सिली एरर हुआ था, मैं बताता हूँ क्या। The external and internal failure cost will reduce by rupees 1 lakh and 4 lakh 10,000 respectively. मतलब अब ये internal failure cost will reduce by 1 lakh, मतलब कहना से ये हो जाएगा 7 लाख 50,000 और दूसरा ये will reduce by 4 lakh 10,000, so this will become 30,000। समझे क्या तुम लोग? ये 1 लाख से रिड्यूस हो गया और ये 4 लाख 10,000 से रिड्यूस हो गया। अब ये कितना आ रहा है? 7 लाख 80,000। टोटल कितना हुआ? हेलो, टोटल कितना हुआ? 14 lakh 10,000, 14 lakh 10,000। Got it? Got it, done. So पहले कितना था? 1290, अब कितना हो गया? 14 लाख 10,000। अब आप क्या बोलोगे, सर इससे तो अच्छा पहले का था, कम से कम खाली 12 लाख नब्बे का खर्चा हो रहा था, अब तो 14 लाख 10,000 का खर्चा हो रहा है। मैं आपके साथ अगेंस्ट में हूं, मैं बोलूंगा कि नहीं चलेगा, एटलीस्ट अब मेरा क्वालिटी तो इंप्रूव हो रहा है। एक्सटर्नल फेलियर पहले 4,40,000 था, क्या कहेंगे लोग अपने बारे में, अब तो एटलीस्ट खाली 3,30,000 का हुआ है टोटल, तो एटलीस्ट बाहर मार्केट में नाम तो खराब नहीं होगा। शॉर्ट टर्म में शायद ये ज्यादा खर्चा हुआ, लॉन्ग टर्म में देखना आप लोग को कस्टमर इतने मिल जाएंगे कि आप लोग को ओवरऑल अच्छा हो जाएगा। सो, ये फाइनेंशियल कंसिडरेशन के बेसिस पे मैं बोलूंगा यार मेरे लिए 12,90,000 बेटर है, खाली फाइनेंस के बेसिस पे। क्यों? क्योंकि मेरा इधर 1,20,000 कुछ बच रहा है। But long term non financially reputation quality of product के हिसाब से बोलोगे, I will say boss it is better कि मैं 14,10,000 का खर्चा करूं, कॉस्ट ऑफ क्वालिटी के ऊपर, गुड क्वालिटी के ऊपर ज्यादा खर्चा करूं, that should be my focus.
समझ में आया? आओ देखो, Examine the new quality proposal and recommend acceptance or otherwise from both financial and non-financial. Financial, yes. Non-financial से मैं तो ना हूं. What is your advice to the company if company wants to achieve zero defect through continuous improvement program? तो ये कल अपन लोग करेंगे ना TQM. तो वो लोग बोल रहे हैं how to implement TQM. Suggest suitable quality control level at minimum cost. अभी अपने को इन जनरल बताना है कि भाई क्या क्वालिटी कंट्रोल अपन लोग बेटर रख सकते हैं। देखो, अ, अब अपन कॉस्ट ऑफ नॉन कन्फर्मेंस मेरा इतना हो रहा है 510, बट ये मेरा बढ़ रहा है 630 से, सो 1,20,000 मेरा एक्स्ट्रा खर्चा हो रहा है। माना, माना financially I am not that better, but फिर भी लॉन्ग टर्म में it is better, long term में इट इज बेटर कि I will always keep a better cost of good quality. और फिर जीरो डिफेक्ट्स अगर मेरे को चाहिए तो cost of conformance must be high. वो तो बट ऑब्वियस एकदम हाई लेवल का कॉस्ट ऑफ कन्फर्मेंस रखूंगा तो it is going to result into minimum cost of non conformance. I hope ये ध्यान में है तुम लोगों को। ये इसको बोलते हैं कॉस्ट ऑफ कन्फर्मेंस, मतलब अच्छा कंफर्म टू गुड क्वालिटी। ये बोलते हैं कॉस्ट ऑफ नॉन कन्फर्मेंस, अच्छा नहीं हुआ तो it is not conforming to good quality. समझ में आया? So with this we complete question number 2। चलो with this we complete 2 questions. जो मेजर क्वेश्चन जो मेरे को कॉस्ट ऑफ क्वालिटी के करवाने थे वो हो गए। अब और भी कुछ क्वेश्चंस है बट उसमें कॉस्ट ऑफ क्वालिटी के साथ थोड़ा TQM भी है, सो वो अपना जब TQM हो जाएगा उसके बाद अपन लोग और भी क्वेश्चन जो है वो भी कर लेंगे। डन, सो थियोरी डन। ये जो दो क्वेश्चंस है ये भी आपके मॉड्यूल के ही है। ये देखो, अ, कहाँ पे है, ये देखो JK limited produce and sells a single product, जो भी अपन लोग ने किया ना, फेलियर कॉस्ट 448.50, मॉड्यूल का ही क्वेश्चन है ये, है ना। फिर बाद में ये देखो, ये लिव वेल लिमिटेड दिखा, ये, ये देखो, ये भी मॉड्यूल का ही क्वेश्चन है, 5000 यूनिट्स, 5%, 5 टू 3%, तो मॉड्यूल आपका ध्यान में है मेरे को। अब चल रहे हैं अपन लोग, अपनी बात हुई है sir, theory done, practical done. अब आ रहे हैं अपन लोग MCQ के ऊपर, आ जाओ MCQ के ऊपर। एंड जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे काफी सारे MCQs है, तो अपने को यहाँ पे अभी है ना S के MCQs ही देखूंगा मैं, क्योंकि इंस्टीट्यूट के MCQs है ना, मैं ना सब जंबल्ड अप है। कभी TQM भी है वो लोग का, बीच में वो लोग का, आ, कॉस्ट ऑफ क्वालिटी भी है एंड ऑल ऑफ दैट। तो अपन फोकस करेंगे S के MCQ के ऊपर जब मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। So let's come to S के MCQs। S के MCQ start होता है, चलो स्टार्ट करेंगे।
Here. Hmm. So let's start. Here we are. What characterizes today's business environment? वाह क्या क्वेश्चन है, बताइए। सो, अगर आप लोग ने थियरी को ध्यान से थोड़ा पढ़ा होगा तो आपको ध्यान में आएगा रैपिड चेंजेस एंड डायनामिज्म। याद आया क्या? ये देखो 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 सर, इतना डिटेल डिटेल कुछ भी आ सकता है भाई। अब देखो मैं करवा रहा हूं, सब अपने को हो सकता है कुछ भी। ये रहा rapid changes, characterized by rapid changes and dynamism and dynamism. So ये रहा उसका आंसर। वैसे ये तो तुम लोगों को होमवर्क के लिए देना चाहिए, बट फर्स्ट सेशन है, सो I thought चलो कर लेते हैं। What are the main challenges for business managers in modern business environment? Stagnation, understanding rapid changes, adhering to traditional practices, ignoring technical advancements. C. What has been the main revolution in business environment? Uh, shift from buyer's market, yes. Transition from static to dynamic, yes. Evolution from manual to automated, yes. सभी हुआ है। Change from service oriented to product oriented, uh, नहीं, मेरे हिसाब से डी तो नहीं है। थ्री का अपन लोग देखेंगे तो it will be main revolution has been shift. मैं तो दो, मेरे हिसाब से तो ये दोनों है, shift from buyers market to sellers market and manual से ऑटोमेटेड प्रोसेसेस भी हुआ है, right. Next, what is the current trend? So कौन सा चूज करना है, दोनों में से कोई भी चूज करो, मार्क्स मिल जाएगा, don't worry. So what is the current trend in business environment? Sellers market dominance, buyers market dominance, yes. What are the characteristics of today's buyers market? Uh, limited globalization, नहीं नहीं बहुत है। लैक ऑफ कॉम्पिटिशन, नहीं नहीं बहुत। Excess capacities in production, China वाला एग्जांपल याद है? करेक्ट। तो five C, five C. What COQ stands for in the context of text? क्या होता है? कॉस्ट ऑफ क्वांटिटी, नहीं। Cost of quality, yes. Next, cost of quickness, cost of quotas. Who popularized the concept of cost of quality? Oh, क्या बात है, कौन है भाई? Yes, Mister Juran, Joseph Juran. Next, what is the focus of cost of, what is the focus of the concept of quality? Quality का फोकस किस चीज के ऊपर है? कन्फर्मेंस टू क्वांटिटी नहीं, कॉस्ट रिडक्शन नहीं, रैपिड प्रोडक्शन नहीं, conformance to specification and customer expectations. याद आया? कस्टमर का एक्सपेक्टेशंस के ऊपर फोकस करना है। क्वालिटी में तीन चीजें थी, देखो बताई थी नीचे इधर, conformance to customer specification, satisfy customer expectation, value for money.
हम्म, उस पे बनाया ये MCQ हमने, ठीक है। चलो next, which view suggest that resultant savings are greater than cost of improving quality? अरे वो जो तीन व्यूज थे अपने, वो तीन व्यूज में वो लोग ने ये चीज, अ, बोली थी, राइट। सो अभी तुम लोग का डेमिंग हुआ नहीं है ना टीक्यूएम का, ठीक है, कुछ कुछ है ना कनेक्टेड होंगे टीक्यूएम से तो होल्ड कर लेंगे। तो I think बाकी का अपन लोग टीक्यूएम के बात करते हैं because कुछ कनेक्शन वाले कॉन्सेप्ट्स भी आएँगे। What is the term used for price of conformance? Conformance मतलब कहना है इसे कॉस्ट ऑफ क्वालिटी, तो ये आ गया कॉस्ट ऑफ क्वालिटी। चलो वैसे जस्ट मैं आपको बता दूँ 9 का answer is B, Deming's view. You can just tick, आ जाएगा कल ही तो हो जाएगा clear. What are the two broad categories of cost of quality according to Philip Crosby? Crosby के हिसाब से क्वालिटी क्वांटिटी नहीं, अप्रेजल प्रिवेंशन नहीं, इंटरनल एक्सटर्नल नहीं, price of conformance and price of non conformance, ये भी आपको बताया था मैंने। Next 12, what is the main focus of prevention of cost? बोलो क्या है प्रिवेंशन ऑफ कॉस्ट का चाहता क्या है? रेमेडिंग डिफेक्ट्स, कस्टमर सेटिस्फैक्शन, तो वो तो सबका ही है। <laughs> मेजरिंग एंड मॉनिटरिंग एक्टिविटीज नहीं, avoiding quality related issues. So 12 का सी है। Next 13, which cost category is associated with measuring and monitoring activities related to quality? Good one. चारों में से सबसे ज्यादा focus measuring and monitoring quality का किसका है? प्रिवेंशन, स्टार्ट ही, quality engineering, quality audit, quality ये, क्वालिटी वो, ये देखो याद करो बाबा, हेलो, ये देखो, देखो quality planning, quality engineering, quality design, quality review, quality training, quality audit. When do internal failure costs occur? Before customer receives the product. अरे वाह क्या बात है। आफ्टर कस्टमर नहीं, ड्यूरिंग नहीं, ड्यूरिंग द प्रोडक्ट डिजाइन नहीं। What is the focus of external failure cost? कि भाई कस्टमर को यार प्रॉब्लम ना हो। कॉस्ट इंकर्ड ड्यूरिंग नहीं, cost incurred after customer detection. What does the term optical COQ suggest? Balance ना, balance between, uh, yeah, both costs, conformance and non-conformance. So failure costs are inevitable and should be accepted. Quality costs have no impact on company's economic interest. No, no, they have. Failure costs are inevitable and should be accepted. नहीं, नहीं, ऐसा कैसे बोल सकते? Increased expenditure on prevention and appraisal leads to reduced failure cost. Agreed. Yes, it is a point. But striving for zero defects is economically beneficial. So we will try कि भाई we should get zero defects. So 16A. Next, 17. When is an external person recommended to determine the cost of quality? Why is an external person recommended to determine the cost of quality? So to avoid internal bias, Very true. इसी के लिए तो चाहिए कि भाई इंटरनली कोई प्रॉब्लम ना हो। Increase project team involvement, okay, तो प्रोजेक्ट टीम इन्वॉल्वमेंट में तो इंटरनल रखोगे ना, एक्सटर्नल क्यों रखोगे? Reduce external scrutiny, wrong. Speed up the measurement process, no. What is the argument regarding striving for zero defects? कि भाई क्यों मेरे को जीरो डिफेक्ट्स चाहिए? It is economically beneficial, obviously. अगर जीरो डिफेक्ट हुआ तो इससे अच्छी चीज और क्या हो सकती है? It has no impact on economic interest of the company. It has. It leads to increased failure cost. It is acceptable approach. No. How is COQ calculated in its simplest form? So tell me, as a percentage of cost. याद आया? As a percentage of cost बोला था मैंने. What is the purpose of five pro-, step process in PAF model? याद करो क्या है PAF model. PAF model खोलते हैं, चलो आ जाओ। Measuring and classifying quality cost. Sir इतना घुस के, मतलब देखो मैं तो सब करवा रहा हूं आपको, अभी इंस्टीट्यूट जो पूछे वो मेरी तरफ से अपने को, मैं तुम लोग को एकदम इन डेप्थ करवा के ही छोड़ूंगा, ठीक है। Next, what does the iceberg model illustrate? Iceberg model अपने को क्या बताता है? याद करो, देखो 21B, आइसबर्ग मॉडल 21 बोलता है अपने को कि हाँ, कि भाई कैसे अपने को माइनर, रुको, रुको, अपने को देखना पड़ेगा क्या है। Stability, hidden nature of quality cost, 21B से hidden quality costs are hidden, hidden nature of quality cost, sorry. Hmm. Next, according to iceberg model, what are the main, where are the major costs hidden? Below the surface of water. Oh, oh. Below the surface of water. What is the potential impact of identifying and improving hidden cost? क्या फायदा होगा आपको उससे? Significant reduction in cost of doing business, increase in business cost, uh, impact, uh, improving hidden cost से क्या होगा? Imp-, uh, आपका रिडक्शन हो जाएगा कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस। ये देखिए मैंने अभी देखा, has a huge scope, identify and improve cost of doing business will significantly reduce. वाह सर वाह, क्या MCQ कहां कहां से ढूंढ ढूंढ के निकाला है, वाह। चलो, uh, सो आई थिंक सफिशिएंट है आज के लिए, अराउंड 25 MCQs। अभी जो बाकी के MCQs है, दो तीन है जो अभी तक मैंने जो करा है उससे कनेक्टेड है, which you can do yourself, 24, 25, 26, 27. जैसे वो रिपीटिशन in the past two decades business environment has been characterized by rapid changes, stability, predictable, static nature. Rapid changes we know. Main revolution mentioned in the transition is from obviously buyer's market to seller's market. वो तो अपन लोग देख ही रहे, sorry, seller's market to buyer's market. फिर challenge for business in today's environment. So what is the challenge? Tell me.
बोलिए क्या है आज की तारीख का सबसे बड़ा challenge? Okay, what is the embracing predictability, understanding business history, shaping the environment, understanding the dynamics of business environment. Wow, wow, wow. So 26D according to me. कुछ एक दो पीछे के आंसर्स ऊपर नीचे होंगे तो वो तुम लोग चेक कर लेना। Cost of quality includes price of conformance and price of non-conformance. Yes, definitely. 27A. According to Deming, hold on, hold on, hold on. तो यहाँ तक अपना हो गया। अगेन MCQs है, बहुत सारे MCQs है, तो हो सकता है एक दो का सोल्यूशन कुछ ऊपर नीचे हो, तुम लोग करेक्ट कर लेना और मुझे भी इन्फॉर्म कर देना, तो मैं मेरे आगे वाले एडिशन में उसको करेक्ट कर लूंगा, ठीक है। ओके, सो फाइनली जो प्रॉमिस किया था वो अपना फर्स्ट सेशन में हो गया है, almost one hour forty five minutes, but a good session. And जैसा मैंने बोला था कि अपना theory, practical and MCQ of cost of quality हो जाएगा, हो गया है। प्लीज मुझे रिव्यू छोड़ते रहना, फीडबैक छोड़ते रहना, कैसा चल रहा है, मजा आ रहा है कि नहीं तुम लोग को, because इस बेसिस पे मैं आगे चीजें करवाते जाऊंगा। कॉन्सेप्ट समझ रहा है, एग्जाम्पल्स, सम्स अपन लोग ने जो किया, MCQs जो किया, MCQs थोड़ा क्विक लेवल पे रखेंगे सो that maximum MCQs अपन लोग क्लास में कवर कर सके, right? So that's how it works. चलो भाई, time for me to say hasta la vista. मिलते हैं कल with total quality management, new sums, new concepts and new MCQs. Keep smiling. Thank you so much. Hasta la vista.